दोस्तों, कई बार इंसान के शौक जो हैं वो उसको बहुत भारी पड़ जाते हैं। ये एक कोई ऐसी वीडियो है, कोई लगभग 15 से 20 सेकंड की, इनके द्वारा शेयर की गई इंस्टाग्राम पर। इनके बाल अच्छे खासे हैं, कलर ठीक था, पर लेकिन इनका शौक हुआ कि अपने बालों को रंगीन किया जाए। तो बिना किसी से एडवाइस लिए उठाकर कोई मार्केट से कलर लेकर आए और अपने बालों को पोत डाला। अगले दिन देखा तो जो है बेसिकली आंखें जो है बिल्कुल एक तरीके से बंद हो गई, एक तरीके से इतना बुरा इन्फेक्शन हुआ कि पूरा एक शेप तक चेंज होता हुआ इनको नजर आया पूरे थोपड़े का, ठीक है। ऐसी बुरी कंडीशन देखने को मिली। यानी कि आप लोग बोल सकते हैं कि इंसान जो है वो मरने से बच गया जरा जरा सा। तो कभी भी कोई ऐसी चीज़ें अगर आप लोग देखो तो एक बात हमेशा ध्यान रखिए, पहले किसी से कंसल्ट कर ले जो कि उस पर्टिकुलर चीज़ का विशेषज्ञ हो, तभी जाकर इन चीज़ों का इस्तेमाल करें। कई बार आप लोगों ने देखा होगा हम लोग कुछ भी उठाकर इस तरीके से इस्तेमाल कर लेते हैं, सामने वाला कर रहा है तो अच्छा हम भी कर लेते हैं। अरे सामने वाले ने क्या पता यार कितनी स्टडी कर रखी है, उसके ऊपर क्या किया बैठा है, और हम लोग कुछ भी करने लगते हैं, हम लोग अपने आप ही डॉक्टर बन जाते हैं। आज की डेट में इन चीज़ों से बचना है, कभी भी इन चीज़ों को ध्यान रखना। ये जरा सी देर में ये लापरवाही है कई सारे लोगों की जान तक लेकर चली जाती हैं। तो कलर का रिएक्शन ऐसा हुआ कि कई दिनों तक तो जो है इनका बेसिकली लग रहा था कि इंसान जो है बचने वाला नहीं है। देखना आप, छोटी सी वीडियो है, टेलीग्राम पर शेयर करूंगा, आप लोग समझ पाएंगे कैसे कैसे चेंज हुआ है इनका चेहरा और किस तरीके से पूरा स्ट्रक्चर चेंज हुआ है, आप लोग समझ पाओगे, और किसकी वजह से, कलर की वजह से। तो कूदे कूदे आते हैं, बड़े कूदे फांदे और लगाएंगे एक तरीके से कि हाँ सर पे आज कलर लगाएंगे, वीडियो बना रहे हैं, और फिर पता चला कुछ और ही हो गया, फिर बता रहे हैं कि यार ये तो कंडीशन ही खराब हो गई। तो ये कहीं ना कहीं एक अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप लोग बोल सकते हैं, क्योंकि ऐसी चीज़ें अगर नहीं पता होंगी तो फिर दिक्कत तो फिर दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो वहां से आप लोग इन चीज़ों को बेसिकली अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ले सकते हैं। आज का आईएनए इंपॉर्टेंट न्यूज एनालिसिस, जिसको प्यार से बैलेंस डाइट बोलते हैं, बहुत ही शानदार और बहुत ही बैलेंस आप लोगों को देखने को मिलेगा। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बताऊं, जिसके लैपटॉप या फिर किसी के पास में मोबाइल वगैरह है तो उनको जल्दी जल्दी ले लेना, क्योंकि अभी यहाँ पर काम पूरा हो गया है। चाइना का जो माल था वो भी मार्केट में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। मतलब क्या है, मतलब ये कि गवर्नमेंट ने इम्पोज कर दिया है यहाँ पर बहुत ही बड़ा बैन, जिसमें लैपटॉप टैबलेट्स वगैरह जो है ये सारी, खासकर डेल, एचपी, एप्पल, ये सारे आप लोगों को महंगे होते नजर आएंगे। क्यों? रीजन ये है कि हम लोग डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग जो इंडस्ट्री है उसको बढ़ाना चाहते हैं। तो ये बहुत बड़ा डिसीजन सरकार के द्वारा लिया गया और काफ़ी ज़्यादा है ये कल कल जो है वायरल भी हो रहा था, तो इसकी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, ठीक है। तो कौन कौन अभी रिसेंटली लेने जा रहा था या फिर कुछ ऐसा था, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा काफ़ी एक मार्केट के अंदर में इसको लेकर एक शॉर्टेज रहेगी, और जब जब शॉर्टेज होती है तो फिर उसका प्राइस जो है वो बढ़ता हुआ नजर आता है। तो ये काफ़ी एक ऐसी न्यूज़ थी जो कल इसके ऊपर काफ़ी रिएक्शंस आ रही थी कि कहीं ना कहीं हमको चीज़ें तब बैन करनी चाहिए जब हमारा जो देश के अंदर में वो चीज़ भरपूर मात्रा में अवेलेबल हो। अगर अवेलेबल नहीं है और किसी के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है उस टाइम पर कर दो, तो फिर उसके नेगेटिव इंपैक्ट भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं। इसमें आप लोगों की क्या राय है जरूर बताना।
दोस्तों, बात की जा रही है कि अगर आप लोग ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो भी चीज़ आप लोग ज़िंदगी में करना चाहते हैं ना, उसमें एक चीज़ आप लोगों को हमेशा माइंड में क्लियर होनी चाहिए कि आसपास में जो आप लोग रहते हैं उसके ऊपर आप लोगों को ध्यान रखना है और अपनी ज़िंदगी में अपने ऊपर भी आप लोगों को ध्यान रखना है, क्योंकि कई बार नहीं कहते कि हम लोग आस्तीन का सांप पाल रहे थे। तो बात की गई कि मोमबत्ती को भी आखिर में पता चलता है कि उसे उस धागे ने ही खत्म कर दिया जिसको वह सीने में छुपाए रखी थी। तो कई सारे ऐसे लोग होते हैं, कई सारी ऐसी सिचुएशन होती हैं जो कि आप लोगों को बर्बाद करके चली जाती हैं। तो हमेशा अपनी आँखें खुली रखो, कोई भी आस्तीन का सांप और कोई भी ऐसा इंसान या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आप लोगों को बर्बाद कर सकती है, तो आप लोगों को उससे उबर कर निकलना पड़ेगा। और कई बार आप लोग खुद भी अपने आप को बर्बाद करते हो, क्योंकि हम लोग इन चीज़ों को देख नहीं पाते हैं। हम लोग अक्सर सोचते रहते हैं कि बाहर कोई हम लोग को बर्बाद कर रहा है, लेकिन हमारा आलस, हमारी गंदी आदतें भी हम लोग कई बार बर्बाद करती है। तो चाहे कोई इंसान हो, चाहे आप लोगों की खुद की गंदी आदतें हो, उनके ऊपर आप लोगों की नज़र रखना आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आप लोगों की लाइफ है और आप लोगों को इसको इंप्रूव करना है। तो ये बात आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। बड़ी ही प्यारी बात बोली गई है, आप लोग इसको एसे के अंदर में या फिर कोटेशन के तौर पर मेंस के लिए आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि greed has poison man soul, यानी कि ग्रीड यानी कि लालच जो है वो इंसान की सोल यानी कि आत्मा को भी एक तरीके से जहर से भर देता है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो चार्ली चैपलिन साहब के द्वारा यहाँ पर बोला गया, एथिक्स के अंदर अगर कुछ लिखने के लिए आ जाए तो वहां पर आप लोग इसका यूज कर लेना। लालच बहुत बुरी आप लोगों ने सुना बला है और ये रियलिटी में कही जाती है, ये आज की बात नहीं है, पुराने समय से यहाँ पर ये बात बोली जा रही है। तो इसलिए आप लोग कोशिश करिए कि कभी भी लालच में ना पड़े, अपनी मेहनत की चीज़ों पर ही अपनी नज़र रखें, तो ज़िंदगी में हमेशा आगे बढ़ते हुए नजर आओगे शानदार तरीके से। एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना, अभी आप लोग कई सारे बच्चे जो है यहाँ पर बोल रहे थे, खासकर जो मंथली वीडियो के लिए, तो आप लोगों की जून मंथ की वीडियो जो है वो कंप्लीट कर दी गई और आज शाम तक आप लोगों के लिए जो है नेक्स्ट वीडियो भी आप लोगों को प्रोवाइड करा दी जाएगी। आज है फ्राइडे, आज नहीं कल करते हैं उसको, ठीक है ना, सैटरडे में शाम को, हाँ सैटरडे में करते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी जो है वो अपलोड की गई थी आप लोगों की जून की, और फिर इनकी पीडीएफ भी जो है आप लोगों को टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी और आप लोग यहाँ पर भी बेसिकली एप्लीकेशन पर भी जाकर इसको देख सकते हैं। तो कल शाम को इसको प्रोवाइड करा दूंगा साढ़े छः बजे, ठीक है, तो उसके लिए आप लोग रेडी रहना ताकि कोई भी प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को ना मिले। और एक एक महीने की, हर एक महीने की आप लोगों को यहाँ पर जो वीडियो है वो प्रोवाइड करा दी गई है ताकि कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या, कोई परेशानी हो तो आप लोग रिवीजन कर सकें जरा सी देर में उठाकर, ठीक है। तो इसको आप लोग जरूर देखिएगा, कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी हो तो फिर आप लोग उसको एक तरीके से रेफर कर सकते हैं, फटाफट आप लोगों का रिविजन भी हो जाएगा। इसकी पीडीएफ कई सारे बच्चे पूछते हैं, तो एप्लीकेशन पर तो आप लोगों के पास में ही है, आप लोग टेलीग्राम से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और बहुत सारे बच्चे बोले थे कि सर यहाँ पर भी इनको प्रोवाइड करा दो, ठीक है, यहाँ पर भी पोस्ट कर दूंगा, अगर आप लोगों को चाहिए तो सब जगह मिल जाएगी। आप लोग कहाँ से भी जहाँ पे भी कंफर्टेबल हो वहाँ से जाकर आप लोग इनको डाउनलोड कर लेना, कोई टेंशन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। बस ये है कि अपने पास में रखना, चीज़ों को रिविजन कर सकें और अच्छे से आप लोग इनको एंजॉय कर सकें, ओके।
एक और छोटी सी बात यार, इस वीडियो के बारे में आप लोगों से पूछना चाह रहा हूँ। आज तो थोड़ा सा हल्का सा ये लेट हो गया जितना मैंने बोला था, उसके पीछे थोड़ा सा रीजन भी था यहाँ पर बेसिकली, पर लेकिन आप लोगों को यहाँ पर ये बताना है कि ये वीडियो आप लोगों को साढ़े छः बजे चाहिए या फिर छः बजे चाहिए, क्योंकि कई सारे बच्चे बोलेंगे सर साढ़े छः बजे इसको प्रोवाइड करा दो। तो आप लोग बताना कि क्या टाइम आप लोगों के लिए इसके लिए सुटेबल है, साढ़े छः या फिर छः। तो जो भी आप लोग बोलोगे या फिर सात, मतलब जो भी आप लोग कंफर्टेबल लग रहा है उसी टाइम पर इसको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। वैसे एक आइडियल टाइम जो है छः है, पर लेकिन साढ़े छः भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप लोग कंफर्टेबल लगे तो इसके बारे में बताना जरूर कमेंट बॉक्स में। दोस्तों, जब एक इंसान पैदा होता है और जब वो आखिरी सांस लेता है, उसके बीच में इतनी सारी घटनाएं घट जाती हैं कि हमको पता भी नहीं चलता है कि कैसे कैसे ये ज़िंदगी जो है वो निकल जाती है। एक इंसान जब पैदा होता है तो उसका एक सर्टिफिकेट बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं बर्थ सर्टिफिकेट, और जब उसकी डेथ होती है तो उसका एक बनता है डेथ सर्टिफिकेट। तो आज की ये जो न्यूज़ है वो इसी से रिलेटेड है। क्यों? क्योंकि हमारे देश की पार्लियामेंट के अंदर में जो लोकसभा है उसमें पास कर दिया गया है registration, registration of birth and death जो बिल है ये वाला। तो इसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में आ गया है। आप लोग बोलोगे सर क्या इंपॉर्टेंस है इसकी, आखिर ये क्यों कर रही है सरकार, इसकी क्या जरूरत पड़ गई है? तो ये गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। जीएस पेपर टू में आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है वो मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाता हूँ। अगर आज की डेट में आप लोग कुछ भी बनवाने जाते हैं तो किसी न किसी सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट पड़ती है। अब यहाँ पर ये बर्थ सर्टिफिकेट जो है मैंडेटरी करने जा रहे हैं, यानी कि हर एक इंसान, इंसान नहीं मतलब जब बच्चा पैदा होगा उसको तो पता भी नहीं है कि बेचारे को क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं उसके साथ में, वो जस्ट पैदा हुआ है, ठीक है अभी, और उसको ये नहीं पता है कि उसका सर्टिफिकेट बन गया है। अब उसका आने वाले टाइम में ड्राइविंग लाइसेंस बनेगा, गवर्नमेंट जॉब में जाएगा, पासपोर्ट बनेगा, आधार कार्ड बनेगा, वोटर आईडी कार्ड बनेगा, रजिस्ट्रेशन फॉर द मैरिज होगा, जो भी चीजें होंगी वो सारी की सारी इन सर्टिफिकेट के ऊपर घूमेंगी, इन सर्टिफिकेट के ऊपर डिपेंड होगी। यानी कि जो सर्टिफिकेट बनने जा रही है, समझो कि ये पूरी उम्र के लिए ठप्पा है कि हाँ इससे सारी चीजें चलेंगी। ये ऐसा नहीं है पहली बार हमारे देश में हो रहा है, होने कहते हैं इसमें ऐसा पहले भी हुआ है मन्नू शर्मा, तो मन्नू शर्मा ऐसा पहले भी हुआ है। पहला क्या हुआ है पहले वो बात कर लेते हैं। अभी यहाँ पर जैसे आप लोगों को पता है हमारे देश में कई सारी चीज़ों के ऊपर फोकस किया जा रहा है कि one tax one country, one ration card one country, one urea one country, वो वाली चीज़ें चल रही हैं सारी। तो ऐसे ही यहाँ पर बात की जा रही है कि सिंगल डॉक्यूमेंट इस्तेमाल किया जाएगा अलग अलग चीज़ों में, खासकर अगर आप लोग एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में भी एडमिशन लेते हैं तो इसी के चलते यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट जो रहेगा ये एक डिजिटल डॉक्यूमेंट की फॉर्म में रहेगा कि जब इंसान पैदा हुआ है, इंसान हालांकि पैदा नहीं हुआ है, छोटा सा बच्चा पैदा हुआ है, अभी इंसान तो आगे बनेगा <laughs> जब भी छोटा सा बच्चा पैदा हुआ है तो यहाँ पर उस दिन से उसका सर्टिफिकेट बन जाएगा और वो सर्टिफिकेट ता उम्र जो है काम आएगा कि हाँ इस दिन, इस तारीख में, इस ईयर में, इस पर्टिकुलर समय पर यह बच्चा पैदा हुआ है, तो वो सर्टिफिकेट ता उम्र जो है वो काम आने वाला है अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है वो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। यहां पर इससे पहले एक कानून हुआ करता था जिसको बोलते थे registration of birth and death act 1969।
यानी कि सबसे पहले तो आप लोग यही याद रखिएगा कि जो नया कानून अभी बनाया जा रहा है ये एक पुराने कानून को रिप्लेस कर कर लाया जा रहा है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा कि कौन सा कानून रिप्लेस किया गया है, जो भी नया कानून बनाया ताजा ताजा। तो याद रखना रजिस्ट्रेशन यानी कि किसी चीज को रजिस्टर करना, पंजीकरण करना, उसमें जो उसका जन्म और मृत्यु का जो बेसिकली ये पहले एक्ट था 1969 यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर का ये कानून यहाँ पर हुआ करता था। पर लेकिन आप लोगों को पता है कि हम लोग एक ऐसी एज में बैठे हुए हैं जिसको आप लोग डिजिटल एज बोलते हैं, मॉडर्न एज बोलते हैं। तो पुराने टाइम पर जो सारी चीजें मैनुअली हुआ करती थी अब वो आराम आराम से चेंज हो रही है और आज की डेट में सारी चीजें जो हैं वो डिजिटल फॉर्म में होती हुई जा रही हैं। तो इसी के चलते बहुत सारे ऐसे प्रोविजन जो हैं इसके अंदर में चेंज किए गए हैं और यहाँ पर एक नया कानून लेकर आया जा रहा है जिसको बोला गया है registration of the birth and death. ये बिल है। अब ये कब का हो गया? ये अब का हो गया, जिसको आप लोग 2023 यानी कि लेटेस्ट बिल आप लोगों के सामने है यहाँ पर ये। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं वो आप लोग ध्यान रखिएगा। सबसे इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह है जो कि एक क्वेश्चन की फॉर्म में पूछी जा सकती है और आप लोग इसके बारे में याद भी रखिएगा कि आज की डेट में आप लोगों ने सुना होगा आधार डेटा के बारे में कई बार बात की जाती है कि प्राइवेसी का हनन करता है, कि कई बार ऐसा लाना जाए कि डेटा चोरी हो गया तो इंसान की प्राइवेसी का हनन हो गया। अब यहाँ पर इसके बारे में कुछ बात करूंगा, पर उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्या है कि यहाँ पर हमारे कंट्री के अंदर में सातवां शेड्यूल है संविधान के अंदर में, और उसमें तीन लिस्ट आती हैं। एक को हम लोग बोलते हैं यूनियन लिस्ट यानी कि केंद्र की सूची, दूसरे को हम लोग बोलते हैं स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य की सूची, और तीसरे को बोलते हैं कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची। तो जो ये मुद्दा है जिसको हम लोग बोलते हैं registration of the birth and death यानी कि पंजीकरण करना जन्म का और मृत्यु का, ये कहां पर आता है? इसको यहां पर रखा गया है कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर में। यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट है जैसे कि ये सब्जेक्ट हो गया, इसमें सेंटर भी कानून बना सकता है और स्टेट भी कानून बना सकता है, पर लेकिन अगर सेंटर ने कानून बना दिया पहले तो उसका कानून जो है वो प्रिवेल करेगा, यानी कि उसको फॉलो करेंगे स्टेट जो है, उससे इंस्पायर करके अपने अपने राज्य के अंदर में अपने हिसाब से कानून बनाएंगे या फिर उसको ऐसा का ऐसा इंप्लीमेंट कर देंगे। पर सीधी सीधी बात यहाँ पर यह है कि दोनों को पावर मिल गई यहाँ पर, स्टेट को भी और पार्लियामेंट को भी, बेसिकली यानी कि पार्लियामेंट को भी स्टेट को भी, कि वो अपने खुद से कानून बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट जो है वो कॉन्करेंट लिस्ट में आ गया। मान लीजिए कोई डिफेंस के बारे में बातें करता तो डिफेंस की बात होगी तो भाई साहब सेंटर ही कानून बना सकता है। मान लीजिए सिटीजनशिप के बारे में बात कर दी किसी ने तो सेंटर ही कानून बना सकता है, ठीक है। मान लीजिए अगर आप लोग बात करें स्टेट के बारे में तो अगर कोई ऐसी चीज जैसे हेल्थ के बारे में बात कर दी तो यहां पर स्टेट की पावर आ गई। तो ये सारी की सारी लिस्ट है बाकायदा आप लोगों के पॉलिटी की बुक अगर आप लोग उठाकर देखोगे उसमें काफी तसल्ली में ये सारी चीजें जो हैं वो मेंशन की गई है। पर आप लोगों को एक बात पता है कि कुछ भी चीजें हैं उसके कमियां और खामियां जब तक सामने ना आए तब तक उसके बारे में हम लोग ये नहीं बोल सकते हाँ भाई साहब ये बहुत अच्छी चीज है, हाँ भाई साहब इसको आंख बंद कर कर एक्सेप्ट कर लेंगे, ऐसा नहीं हुआ करता है। तो यहाँ पर अब इससे रिलेटेड क्या क्या बातें की जा रही हैं, इससे रिलेटेड कई सारी बातें की जा रही हैं। पहले तो यहाँ पर इसका एम क्या है कि हाँ हम लोग क्यों इसको लेकर आ रहे हैं। सबसे पहले तो इसीलिए लेकर आ रहे हैं ताकि आने वाले टाइम में हम लोग पर्टिकुलर पर्सन का जो उसका बर्थ का जो है डेट जान सके, उसका प्रॉपर टाइम जान सके और उसी के बेस पर सारे के सारे डॉक्यूमेंट जो है वो तैयार किए जा सकें। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। आने वाले टाइम में बहुत सारी स्कीम्स होती हैं, बहुत तरीके की चीज़ें तैयार की जाती हैं। जैसे हमारे देश के अंदर में आप लोगों को पता है कि आज की डेट में कई सारे डेटा तैयार किए जाते हैं। Even registrar general of India जो है वो भी यहाँ पर बर्थ एंड डेथ जो है रजिस्ट्रेशन के बारे में बात करता है। जब सेंसस यानी कि जनगणना जो है वो तैयार की जाती है, इसमें भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। इवन हमारे देश के अंदर में सेंटर सिविल रजिस्ट्रेशन जो सिस्टम है वो यहाँ पर इन सारी चीजों को सेंट्रलाइज करने का काम करेगा, क्योंकि आगे चलकर कोई ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड अगर बनाना चाहता है किसी भी राज्य से हो वो, तो यहाँ पर आसानी से इसका इस्तेमाल कर कर उसको यूज किया जा सकता है। पर लेकिन आप लोग खुद सोचो, इतना सारा डेटा एक जगह इकट्ठा रखा हुआ है और ये सारा का सारा डेटा जो है वो कोई चोरी करके चला गया, या फिर आप लोग ये सोचो एक पर्टिकुलर बच्चे को एडमिशन लेना है एक इंस्टीट्यूशन के अंदर में, और जहां पर उसको एडमिशन लेना है उसको ये बोला जा रहा है कि भाई एडमिशन तुम्हें तब मिलेगा, पहले अपना बर्थ सर्टिफिकेट लेकर आओ। भाई बोल रहा है कि यार मेरा तो बर्थ सर्टिफिकेट अभी नहीं है मेरे पास में, तो क्या आप लोग उसको स्कूल कॉलेज के अंदर में एडमिशन नहीं दोगे? क्या उस बच्चे का एडमिशन वहां पर नहीं होगा? तो यहाँ पर दो मुद्दे बड़े फ्रिक्वेंटली डिस्कस किए जा रहे हैं। पॉइंट नंबर वन तो राइट टू प्राइवेसी। आप लोगों को पता है हमारे संविधान के अंदर में जो एक पर्टिकुलर केस को ध्यान में रखते हुए केस पुत्तास्वामी केस जो है वो आप लोगों को याद रखना है। इस पर्टिकुलर केस को जिसके तहत यहां पर आर्टिकल 21 के अंदर में राइट टू प्राइवेसी जो है उसको फंडामेंटल राइट बना दिया, यानी कि किसी की जिंदगी में तुम ताक झांक नहीं कर सकते हैं। आप लोग जैसे आधार कार्ड के डेटा के बारे में बात करें, उसमें आयरिस स्कैन होती है, फिंगरप्रिंट होती है, जिनका इस्तेमाल कर कर कोई भी आप लोगों का डेटा जो है वो चोरी कर सकता है। The returns of Abhimanyu movie के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, किस किस ने देखी है, कई सारे बच्चों ने बोला कि हमने देख रखी है, जिसने नहीं देख रखी है देखना, मूवी सर्च कर लेना, the return of Abhimanyu, south India की मूवी है, घर वालों को भी दिखाना, चक्षु खुल जाएंगे आप लोगों के, ऐसी मूवी है, ठीक है। तो उसमें इसी डेटा को चोरी कर कर कैसे उसका गलत तरीके से इस्तेमाल किया सकता है, किसी इंसान की प्राइवेट इंडिविजुअल लाइफ में कैसे घुसा जा सकता है, तो वो सारी बातें वहां पर बताई गई है। तो सबसे पहले तो यहां पर ये बात बोली कि राइट टू प्राइवेसी जो है फंडामेंटल राइट है और यहां पर उसके तहत यहां पर इसका हनन किया जा सकता है, तो जरूरी है कि किस तरीके से आप लोगों को चीजों को लेकर चलना है। तो ये बात सबसे पहले यहां पर बोली गई। अब दूसरी बात क्या है, दो फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है, एक तो आर्टिकल 21 बता दिया मैंने आप लोगों को राइट टू प्राइवेसी, अब दूसरा आर्टिकल कौन सा होगा जिसके तहत, जिसके थ्रू यहां पर इसका हनन हो रहा होगा, वो भी आप लोग ध्यान से सुनिए। हो सकता है किसी के माइंड में चीजें ना आई हो, पर अब बताऊंगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगी। दूसरा है, एक बच्चे को अगर एडमिशन लेना है और उस बच्चे को एडमिशन नहीं मिल पा रहा है एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में, रीजन क्या है, क्योंकि उसके पास में बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है। तो क्या आप लोग ऐसा कर सकते हो? अगर आप लोगों ने मैंडेटरी कर दिया ये, तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि फिर से आप लोग फंडामेंटल राइट का हनन कर रहे हैं। मतलब पार्ट थर्ड के अंदर जब आप लोग जाओगे संविधान में, आप लोगों को साफ साफ पता है संविधान में लिखा हुआ है कि राइट टू एजुकेशन यहां पर बेसिकली दे दिया गया है 6 से लेके 14 साल के बच्चों के लिए। मतलब, मतलब अगर किसी बच्चे के पास में अगर अब बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो आप लोग उसको एडमिशन देने से कैसे रोकोगे, तो बता दो, क्योंकि ये तो आर्टिकल 21 ए के अंदर में फंडामेंटल राइट है कि 6 से लेके 14 साल के बच्चों के एजुकेशन प्रोवाइड करानी है। अगर कोई इसमें टांग अड़ाता है तो भाई साहब डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में चले जाओ।
तो यानी कि right to privacy, right to privacy article 20 और राइट टू एजुकेशन आर्टिकल 21 ए, तो यहाँ पर ये कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट के साथ में भी एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के साथ में भी यहाँ पर इसका कॉन्फ्लिक्ट होता हुआ आने वाले टाइम में नजर आएगा, ये बातें बोली जा रही है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बातें क्या की जा रही है कि गवर्नमेंट जो है वो इसका इस्तेमाल कर कर कहीं ना कहीं टारगेट कर सकती है अपने ना अलग अलग जो डेटा तैयार करती है गवर्नमेंट, तो उसके बारे में बहुत बातें की जा रही है कि गवर्नमेंट जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं ये डेटा का इकट्ठा इस्तेमाल कर कर यहाँ पर ये अलग तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। पॉलिसी जो है किस तरीके से किन लोगों के लिए निकाल कर लेकर आए, मान लीजिए किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी में ज्यादा बच्चे पैदा हो रहे हैं, ठीक है, अभी आप लोगों को पता है जनसंख्या कंट्रोल करने की बात की गई, अब उसके लिए यहाँ पर एक्ट कानून लेकर आ गई कि हाँ इनकी जनसंख्या कंट्रोल करनी है, तो बोला जा रहा है कि इस तरीके से गलत इस्तेमाल किया जा सकता है यहाँ पर, तो ऐसी ऐसी बातें बोली जा रही हैं। हालांकि कंट्रोल करना जरूरी है चीजों को मैनेज करने के लिए, ढंग से पॉलिसी लाने के लिए, और फायदे बहुत सारे हैं। आप लोग बोल सकते हैं अगर पता है एग्जैक्टली ये बच्चा कब पैदा हुआ है तो आप लोग देख सकते हैं कि उसको अगर किसी को अडॉप्ट करना है, कहीं ऑर्फन एज में, कहीं अबेंडन, कहीं हाउस में, या फिर कहीं सेरोगेट बच्चे के बारे में बात की जाती है, तो बहुत सारी चीजें यहाँ पर की जाती है। Even national population register, ration card, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बता दी। प्रॉपर्टी में जब बात करते हैं, आप लोगों ने देखी ना मूवी कि बच्चे को उसके नाम प्रॉपर्टी जो है तब तक नहीं होगी जब तक कि 18 साल का लड़का या फिर लड़की नहीं हो जाती है, तब तक उसको पाल रहे हैं भाई साहब वो कि 18 साल का होगा तो या तो मार देंगे या फिर इसकी शादी करा लेंगे अपने किसी <laughs> जानने वाले के साथ में। देखिए ना कई बार ऐसी मूवीज, तो वो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसमें और ज्यादा एक्यूरेसी आएगी, ठीक है, ये आप लोग समझ सकते हैं। और ट्रांसपेरेंसी जब होगी यहाँ पर डिजिटल फॉर्म में सारी चीजें आएंगी तो लोगों को सोशल बेनिफिट भी यहाँ पर मिल पाएंगे। और बाकी ये सारी चीजें मैंने बता दी कि लगभग 50 साल पुराने कानून को ये चेंज कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के साथ में कॉन्फ्लिक्ट कर सकता है और प्राइवेसी का भी हनन कर सकता है, जैसे के एस पुत्तास्वामी केस के बारे में अगर बात करते हैं तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, अब कौन सा पहलू देखा जाएगा वो देखने वाली बात है। पर हाँ ये भी है कि रिक्वायरमेंट भी है ऐसी चीज़ों की ताकि लोगों का डेटा जो है वो सिस्टमेटिक वे में उसको बेसिकली प्रोटेक्ट भी किया जा सके, इसके लिए भी सिस्टम तैयार करना जरूरी है, ठीक है। ध्यान से सुना, बताइए यस या फिर नो। सुना ना, देखता हूँ सुना कितना अच्छे से सुना भी देख लेता हूँ, ठीक है। बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है, इसको अटेम्प्ट करो। ये बात की जा रही है registration of the birth and the death जो बिल है अमेंडमेंट बिल 2023, इसके बारे में। स्टेटमेंट देखो कौन कौन सी करेक्ट है। Basically registration of the birth and the death जो है ये बेसिकली अमेंड कर रहा है 1969 का जो कानून है उसको। ये रजिस्ट्रेशन ऑफ द बर्थ और डेथ जो है ये स्टेट लिस्ट के अंदर में आता है। सही आंसर क्या है? Only one, only two, both या फिर नन। अटेम्प्ट करना यार, अभी डिटेल में तसल्ली में डिस्कस किया है, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कहां पर आता है आंसर, क्या हो गया आंसर? हो गया, क्या हो गया आंसर? हो गया ए, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये वाली स्टेटमेंट जो है वो गलत है। यहां पर कॉन्करेंट लिस्ट की बात की जा रही है और यहां पर क्या है, यहां पर स्टेट लिस्ट की बात की जा रही है, तो आंसर ए हो गया, ठीक है ना। तो इस तरीके से देखना, हाँ ठीक है ना, यहीं पर ही डूब जाओगे भाई साहब, ध्यान से पढ़ा फिर भी ए लगा कर गए, क्यों? इनकरेक्ट तो हमने पढ़ा ही नहीं था। ओ माय गॉड, इनकरेक्ट भूल गए देखना।
<laughs> एग्जाम में यही प्रैक्टिस बस आप लोगों को करके जानी है, यहीं पर ही सारी जो है लुटिया डूब जाती है। पता है सारा क्वेश्चन, सारी चीजें पढ़ी है, एक एक पॉइंट पता है, पर लेकिन गड़बड़ कहाँ हो गई? गड़बड़ हो गई कि क्वेश्चन ढंग से ही नहीं पढ़ा है। तो इसीलिए कहते हैं कि क्वेश्चन को प्रैक्टिस इतना कर लो ताकि ध्यान से आप लोग पढ़ सको, ठीक है। और इसीलिए डेली एप्लीकेशन पर आप लोगों को क्विज जब आप लोग अटेम्प्ट करते हो उसमें दस क्वेश्चन आप लोगों को डेली दिए जाते हैं। तो आप लोग सोचो दस क्वेश्चन डेली आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हो और इसी तरीके से दस दस क्वेश्चन हो गए तो महीने में तीन सौ क्वेश्चन हो गए आप लोगों के पास में। और इसी साथ में वीकली टेस्ट भी होता है आप लोग का, ठीक है, फिर उसी से मंथली टेस्ट भी आप लोगों का निकल कर आता है। तो सोचो कितने अच्छे से आप लोग उसको एंजॉय कर सकते हो, कितने अच्छे से अपना करंट अफेयर तैयार कर सकते हो। तो चीज़ों को एंजॉय करो और अच्छे से चीज़ों को आगे लेकर चलोगे तो चीज़ें याद भी रहेंगी। तो प्रैक्टिस में लेकर आओ चीज़ों को, फिर देखना एग्जाम में कितना मजा आएगा, है कि नहीं। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी हो तो बताना। बाकी अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखो कमेंट बॉक्स में, देखता हूँ आप लोग कितने कितने बड़े बड़े बच्चे मुझे देख रहे हैं, <laughs> कितनी कितनी एज के लोग मुझे देख रहे हैं, मैं भी तो जानूं। <laughs> मतलब अपना ईयर लिखना, किस साल में आप पैदा हुए हो, ठीक है। <laughs> बाकी एक छोटी सी बात यहाँ पर, कई सारे बच्चे बोले थे कि सर ये जो आंसर है, ये आंसर जो है सबको प्रोवाइड करा दो, जो यहाँ पर डेमो आंसर यहाँ पर निकल कर आते हैं। यार देखो, ये इसके पीछे आप लोग एक चीज़ समझने की कोशिश करो। यहाँ पर अगर कोई चीज़ आप लोगों के लिए फोर डबल नाइन कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, पर लेकिन जब इंसान एक छोटा सा अमाउंट पे करता है तो यहाँ पर क्या होता है, उसके अंदर सीरियसनेस आती है। और यहाँ पर आप लोगों को मैक्सिमम बच्चे जो हैं आप लोगों को सीरियस देखने को मिलेंगे जो यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और दूसरा, यहाँ पर आप लोग सोचो, जो पर्सन यहाँ पर बेसिकली जो टीम यहाँ पर मिलकर काम कर रही है, इतने शानदार तरीके से आप लोगों के लिए डेमो आंसर तैयार कर रही है, उनके लिए मंथली यार उनकी सैलरी भी जाती है, उनका भी घर चलेगा, ठीक है। तो four double nine life time access के लिए आप लोगों को मिल रहा है कि एक बार आप लोगों को पे करना है और पूरी जिंदगी आप लोग यहाँ पर जब भी चाहे पार्टिसिपेट कर सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। तो ये कोई एक कोई बहुत बड़ी चीज हो गई क्या? आप लोग फोर डबल नाइन मतलब इतना बड़ा अमाउंट बोल रहे हैं कि आप लोगों को लग रहा है कि सर ये भी इतनी बड़ी चीज हो गई है सीरियस चीज के लिए, जिसमें आप लोगों को एक इतना शानदार, आप लोग अभी तो यहाँ पर आप लोग देखना पेड कोर्स वाले टीचर जो हैं वो यहाँ पर अपने क्वेश्चन जो है पोस्ट करना स्टार्ट करेंगे। आप लोग देख सकते हो आने वाले टाइम में बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी, पूरा टीम काम करती है यार इन चीजों के पीछे। तो ये अगर सीरियस हो तो इसको जरूर ज्वाइन करिए। कई सारे बच्चे बोल रहे हैं सर एप्लीकेशन के थ्रू दिक्कत होती है, तो इसके लिए एक नंबर भी आप लोगों को प्रोवाइड कराने की सोची जा रही है, ठीक है। बाकी अगर आसान है तो यही है कि एप्लीकेशन के थ्रू जाओ आप लोग आसानी से, जो वीडियो प्रोवाइड कराई थी उसको देखकर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो इस लेक्चर के एंड में भी आप लोग देख लेना, पर लेकिन आसान ये है कि आप लोग एप्लीकेशन के थ्रू चले जाओ, वरना नंबर का भी अरेंजमेंट कई सारे बच्चे बोले सर एप्लीकेशन पर नहीं है, समझ में नहीं आता है। ट्राई करके देखो, आप लोगों को समझ में आएगा। फिर भी अगर बोलोगे तो कस्टमर केयर टीम से भी आप लोगों को कॉन्टैक्ट करा दिया जाएगा और अलग से नंबर भी ला दिया जाएगा ताकि दिक्कत देखने को न मिले। यहाँ पर, पर एक चीज ध्यान रखना, पहले क्वेश्चन आता है उसका आंसर लिखने की कोशिश करो, और फिर हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आंसर आते हैं आप लोगों के, तो जो भी लैंग्वेज में आप लोग लिखना चाह रहे हो उसी हिसाब से आप लोग यहाँ पर काम कर सकते हो, ठीक है। तो अच्छे से चीज़ों को लेकर चलो, क्योंकि अक्सर जो है वही चीज़ें लेकर होती है, ऐसे नहीं यहाँ पर आंसर राइटिंग ग्रुप ये अक्सर लेकर होता है इंसानों को, ठीक है, क्योंकि इसमें लोग आलस करते हैं। और बाकी अगर आप लोग सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं और लग रहा है कि यार फिर भी चीज़ों को ज्वाइन करना है, तो एक यहाँ पर ये सारे पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएंगे जो भी लेक्चर चलते हैं एप्लीकेशन पर। ये बहुत ही नॉमिनल चीज़ें हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। जो अगर देखा जाए कई सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी तो उसकी रिक्वेस्ट पर ये चीज़ें आई थी, ठीक है, तो इनको ज्वाइन करना। तो बाकी ये एप्लीकेशन है और एस एल वी पीडिया पर आप लोगों के लिए सारी चीज़ें मिलती रहती हैं। यहाँ पर इसमें जाकर कुछ भी सर्च करो, ये सारे current affair free of cost हैं, जाकर सर्च करो पूरा का पूरा, इनके लिए कोई भी प्राइस आप लोगों के लिए नहीं है। <clears throat> Life time access free of cost, ठीक है। <laughs> तो इसको आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, सारी चीज़ें सर्च करो जो भी आप लोगों के लिए यहाँ पर है। यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई जाती हैं बहुत ही अच्छे से, तो इसको आप लोग अपनी लाइफ का पार्ट बना सकते हो। ओके दोस्तों, इस तरीके की न्यूज़ देखकर, सुनकर, पढ़कर जो है कई बार अंदर से दुख होता है, क्योंकि यहाँ पर जो काम जो है बेसिकली समाज के अंदर में, सोसाइटी के अंदर में हम जैसे लोगों का या फिर माता पिता का या फिर टीचर का होना चाहिए, वो कोई बाहर की ऑर्गेनाइजेशन हम लोगों को बता रही है कि आप लोग कुछ ऐसा कर लो नहीं तो दिक्कत में आ जाओगे। मतलब डब्ल्यू एच ओ जिसको बोलते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसने यहाँ पर कई सारी रिकमेंडेशन दी कि जो बच्चे हैं आज की डेट में उनको कैसे आप लोग बचा सकते हो, क्योंकि अलग-अलग तरीके के फूड आप लोगों को देखने को मिलते हैं और उनकी मार्केटिंग ऐसे की जाती है कि बच्चा पहली नज़र में देखते ही वो लुभावनवाद का शिकार बन जाता है। ये आप लोगों ने बचपन में खाया होगा, किस किस ने खाया ये? बचपन की यादें ताज़ा कर लो <laughs> जी, जी जिसने खाया। पर अभी यहाँ पर मुद्दा क्या है, ये तो एक अलग चीज़ थी, फिर भी आप लोग इस, इतना हार्मफुल इसको नहीं बोल सकते। जो आज की डेट में यह चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है, अलग अलग तरीके की चिप्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ऐसी ऐसी चॉकलेट्स आ रही हैं और पता नहीं क्या क्या चीज़ें यहाँ पर आज के डेट में देखने को मिली, ऐसी ऐसी चिंगम्स वगैरह पता नहीं क्या क्या है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि फूड हैं आज की डेट में, उनकी जो मार्केटिंग है उसका बच्चों के ऊपर क्या हार्मफुल इंपैक्ट पड़ रहा है और कितनी एक तरीके से अनहेल्दी डाइट होती जा रही है। चॉइस ही नहीं है यार उनके पास में, जिधर को भी मुंह फिरा कर देखो, कोई यहाँ पर चिप्स रखा हुआ है, कोई यहाँ पर बिस्किट रखा हुआ है, कोई यहाँ पर तला भुना कोई और आइटम आप लोगों को देखने को मिलेगा। और अगर उनसे पिज्जा छुट जाए तो फिर बर्गर, चाउमीन, मोमोज, पिज्जा, ये रही सही कसर, ये पूरी कर देते हैं। और आप लोगों को यकीन नहीं होगा, ये इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है, ये लाखों करोड़ में अपना व्यापार करती हैं। तो इसके अंदर में दुनिया भर के लोग बैठे हुए हैं जो साइंटिफिक तरीके से ये स्टडी करते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो आप लोगों की जीभ, आप लोगों की टंग, उसको खाने में मजा आएगा और उसको एक बार चख लो तो भाई साहब बस यही चाहिए। तो वो वाली चीज़ें ये हर एज ग्रुप के ऊपर टेस्ट कर कर, चेक कर कर आप लोगों के सामने वो टेस्ट लेकर आते हैं, ताकि हर एक एज ग्रुप का जो इंसान है उस चीज़ के साथ में कंफर्टेबल फील करे और फिर उसी हिसाब से उसको एडवर्टाइज करते हैं। तो हम जैसे जो लोग हैं फिर उसको एंजॉय करना स्टार्ट कर देते हैं। पर देखते ही देखते पता चलता है कि हम लोग ऐसे गड्ढे में गिर चुके हैं कि जहाँ से निकलना मुश्किल हो जाता है। छोटे छोटे बच्चों की आंखों पे चश्मे लगे हैं, उनके बाल जो हैं सफ़ेद होने स्टार्ट हो चुके हैं। बहुत सारी स्किन डिजीज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। इतनी बुरी बुरी कंडीशन है जिसकी कुछ हद नहीं है। और ये सारी चीज़ें हो रही हैं कि अनहेल्दी फूड जो खाया जा रहा है। तो किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है ये? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, फिर सोसाइटी, समाज में टीचर या फिर पेरेंट्स की रेस्पॉन्सिबिलिटी है? इसके बारे में आप लोगों की क्या राय है, आप लोग जरूर बताइएगा।
अब डब्ल्यू एच ओ ने तो भाई साहब जो बातें बोलनी थी वो बोल के साइड में हट गया है। अब हमारा काम स्टार्ट होता है कि हम लोग इसको कैसे लेकर चल रहे हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बात बोली गई है वो बोली गई है मार्केटिंग के बारे में, एड्रेस करना मार्केटिंग के बारे में। इसी के साथ में आप लोग देखोगे यहाँ पर किस तरीके से ये माइग्रेशन मार्केटिंग के बारे में, यानी कि ये सारी जो चीज़ें होती हैं ये मार्केटिंग का धंधा आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिलता है। और जब भी मार्केटिंग के बारे में बात करता हूँ तो जो हमारे सो कॉल्ड हीरो हीरोइन हैं उनको देखकर तो इतना गुस्सा आता है, वो ऐसी ऐसी चीज़ों के आप लोगों को एडवर्टाइज करते हुए नजर आएंगे जो शायद ही उन्होंने कभी खाई होंगी, या फिर अगर उनसे पूछो कि जो तुम ये एडवर्टीजमेंट कर रहे हो क्या अपने बच्चों को खिलाओगे, तो उनमें से शायद ही किसी का जो मुंह है वो खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कहीं ना कहीं गलती गवर्नमेंट की भी है कि इस तरह की चीज़ें हैं वो अलाउ करते हैं। और वो कैसे बोलते हैं पता है आप लोग, जब इसके बारे में लोगों को समझाना होता है तो ये बोलते हैं कि हम लोग शराब क्यों बेच रहे हैं, हम लोग तंबाकू क्यों बेच रहे हैं, हम लोग कोई गलत काम जो हो रहा है समाज में उसको क्यों नहीं रोक रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर बहुत अच्छा टैक्स लगता है, उस टैक्स से पैसा आता है और उस पैसे का इस्तेमाल करते हैं हम लोग एजुकेशन को फैलाने में, हेल्थ को अच्छा करने में, लोगों के फायदे के। मतलब पहले तुम सामने वाले को दारू पिला पिला के, सिगरेट पिला पिला के मार दो, और उस दारू और सिगरेट से जो पैसा बच गया है, उससे टैक्स से जो पैसा है, फिर उसका इलाज करने में आप लोग लगाओ दूसरों का। ये कौन सा तरीका है यार? पहले सामने वाले को मार दो और फिर बोलो कि तुझे हॉस्पिटल लेकर चल रहे हैं, तेरा इलाज करवाएंगे। तो ये ऐसी हरकतें देखने को मिलती हैं। तो ये सारी चीज़ें कम से कम हम लोग को रोकनी पड़ेंगी अगर चाहते हैं कि चीज़ें सिस्टमेटिक वे में होकर चलें। तो बात की जा रही है कि इंप्लीमेंट कॉम्प्रिहेंसिव मैंडेटरी पॉलिसी। तो एक तो सबसे पहले यहाँ पर एक प्रॉपर सिस्टमेटिक पॉलिसी होनी चाहिए कि कैसे कैसे चीज़ों को लेकर चलना है। कोई भी ऐसा बेवरेजेस जो कि अल्कोहलिक हो वो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हो उससे दूर रहना है। आप लोगों को ये जानकर हैरानी होगी, ये सारे जो प्रोडक्ट आते हैं ना ये इतने अनहेल्दी होते हैं कि हर तरीके से, चाहे आप लोग इनमें सैचुरेटेड फैट के बारे में बात कर लीजिए, चाहे सोल्ट के बारे में बात कर लीजिए, जो कई बार बोलते हैं ना कि इनके अंदर में ये चीज़ें हैं एक तरीके से, तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर इनके अंदर में ऐसी देखने को मिलेगी जो नुकसान पहुंचाती हुई आप लोगों को यहाँ पर नजर आती है। तो इसलिए जरूरी है यहाँ पर कि खासकर बच्चों के स्कूल के आसपास में ऐसे फूड न बेचे जाएं। एक मार्केटिंग जो है वो रिस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए यहाँ पर कि यार कम से कम उन्हीं चीज़ों की मार्केटिंग करो ना जो हेल्दी हो, लोगों को खाने में मजा आए, लोग उनको एंजॉय कर सकें। इसी के साथ में एड्रेस करना जो मार्केटिंग होती है basically in the various setting, आप लोगों को देखने को मिलेगा स्कूल के बाहर बोर्ड लगा देंगे भाई साहब बड़ा बड़ा, स्पोर्ट क्लब है कोई वहां पर बोर्ड लगा देंगे, लोकेशन ऐसी चूज करते हैं ना बच्चे तुरंत देखे अरे यार ये आइसक्रीम भाई साहब, अरे पिज्जा बर्गर, एक के साथ में एक बर्गर फ्री, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर। तो ये सारी चीजें यहाँ पर समझनी पड़ेगी और कंट्री स्पेसिफिक रहना पड़ेगा। हमारा देश वो देश है जो कि पत्तल पे रखकर खाना खाया करता था। अभी जर्मनी में एक पर्टिकुलर साइंटिस्ट आए निकलकर, आप यकीन नहीं मानोगे, उन्होंने बोला मैंने इतना शानदार प्रोडक्ट बनाया जो कि हेल्दी है और एक प्लास्टिक भी कम करेगा। पता है क्यों क्या बोला था? वो पत्तल बनाई उसने, जो नहीं पत्तलें हमारे यहाँ पर भंडारों में खिलाए जाते थे रखे, उसने एक्सपेरिमेंट करके बनाई और, और भाई साहब कूदा फिर रहा है। उसने पोस्ट डाल दी social media पर, <laughs> किसी इंडियन ने इंडियन ने उसको शेयर कर दिया, वो ट्रेंड होने लगा कि जो तुम ये हरकतें कर रहे हो ना बेटा, <laughs> ये हमारे यहाँ बचपन से हम लोग इन्हीं पर खाते हुए आए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग देख सकते हैं। बिल्कुल वही बात है, हल्दी को खोज कर ये बोल रहे हैं हम लोगों ने नया एक ऐसा प्रोडक्ट खरीद लिया जो मेडिसिन का काम करते हैं। <laughs> तो आप लोग सोचो कैसी कैसी हरकतें हैं। तो वो कंपनी, वो कंट्री आज के डेट में क्या कर रही है, अपने अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं, हम लोग दबाकर खा भी रहे हैं। किसी भी मैक्सिमम ऐसी आप लोग कंपनी का नाम सर्च करना जो कि ये हरकतें करती है और देखना फिर मैक्सिमम वे ऐसी देश में होंगी, कहीं ना कहीं पैसा कमाने वाली कंपनी है कि हम लोग यहाँ पर उनके ग्राहक बने बैठे हैं। इसलिए जरूरी है कि एक न्यूट्रिशन प्रोफाइल होना, मॉडल होना चाहिए कि सामने वाले को पता तो चले कि तुम खा क्या रहे हो, ठीक है। मुझे तो ये लगता है कि जैसे आप लोग कुछ खाने जाते हो देखा करो उसमें से तुम्हारे शरीर के अंदर में जा क्या रहा है, एटलीस्ट पढ़े लिखे हो तो ये चीज़ आप लोगों को देखनी चाहिए। और कुछ और देखो चाहे ना देखो, अगर कोई पैकेज एक प्रोडक्ट आप लोग लेकर आ रहे हो तो उसका एक आप लोग एटलीस्ट एक्सपायरी डेट जरूर देख लिया करो, ठीक है। कई बार ब्रेड एक्सपायरी होती है, दूध भी एक्सपायरी कई बार आप लोग आते ही घर फट गया, ठीक है, ऐसी चीज़ देखने को मिलती है। कई बार नमकीन बिस्किट उनकी सेल्फ लाइफ देखा करो तीन से लेकर छः महीने रहती है और आप लोग उसके बाद भी उसको खाए जा रहे हो, क्या बिगड़ रहा है। <laughs> घर पे तो खासकर आप लोगों ने देखा होगा, गाँव में तो खासकर ऐसा होता है, हाँ खराब हो गई है खा ले, कुछ नहीं बिगड़ रहा। <laughs> तो ये वाली चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। पर लेकिन जब सामने वाले ने उसके ऊपर टिप्पी लगा दी है तो क्यों ना उससे पहले ही यूज़ कर ले अगर करना है, हालतों से बचो। अपने घर में अगर आप लोग मूंगफली मूंगफली गर्म करके और अपना चीज़ें ऐसे खाओ, मस्त नमक मिर्च डाल के अपने हिसाब से घर पे बना लो चीज़ें, काजू या फिर अपना जो भी चीज़ें होती हैं मखाने ले आओ, उनको थोड़ा सा तल लो, अपना भून लो, मतलब एक तरह गर्म आँच में आप लोग देखो कितना मज़ा आता है खाने में। और ये आप लोग टिफिन में भी ले जा सकते हो, एक तो हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा, ऊपर से फैट वगैरह भी नहीं बढ़ाएगा। तो ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो बच्चों को ये सारी चीज़ें बतानी पड़ेगी, आप लोग समझ सकते हैं, बच्चों को ये सारी चीज़ें पता चलेगी तो उनको सिस्टमेटिक वे में समझ में आएगा क्या खाना है क्या नहीं खाना है। और इसके लिए प्रॉपर रेगुलेशन होना चाहिए और एज लिमिट भी अट्ठारह साल से नीचे के तो इंसान को प्रोटेक्ट करना बनता भी है। और इसके लिए कन्वेंशन तक रखे गए कि भाई साहब अगर कोई बच्चा इस तरह की प्रॉब्लम फेस कर रहा है तो उसका सोल्यूशन निकालना हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, और अगर हम इस रेस्पॉन्सिबिलिटी से बचेंगे तो फिर कौन, नहीं तो मैं नहीं तो कौन बे, <laughs> मैं नहीं तो कौन, <laughs> वो वाली बातें हैं फिर यहाँ पर। तो रिकमेंडेशन कई सारी देखिए, मैंडेटरी बना दो भाई साहब। मैंडेटरी का मतलब है कि होगा तो होगा, इसमें कोई इफ और नोट इफ बट जट कुछ नहीं लगेगा इसमें, ठीक है। इसी के साथ में प्रोटेक्ट करना है जो बच्चों के राइट है, ऑल द एजेस, चाहे वो किसी भी उम्र का बच्चा क्यों ना हो, उसका प्रोटेक्शन करना हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। गवर्नमेंट भी ऐसी चीजें तैयार करे जिससे पता चले कि अच्छा ये फूड काफी अच्छा है। और स्कूल के आसपास में तो बीड़ी सिगरेट इन सब की दुकानें जो है बंद करने के पहले ही ऑर्डर रहते हैं, पर फिर भी थोड़े बहुत डिस्टेंस पे देखने को मिल जाती है, ठीक है। क्योंकि बच्चे नहीं पियेंगे तो फिर टीचर एक आधा मारता होगा सुट्टा वहां पर आकर। और कई सारे जो ना हायर classes के जो स्टूडेंट होते हैं वो इसको एक तरीके से नहीं, एक मतलब एक स्टैंडर्ड मानते हैं कि हाँ भाई साहब ये करनी सही चीज़ें होती हैं। बहुत ही घटिया चीज़ें हैं। अगर इंसान को सारी चीज़ें इसके बारे में बताया जाए क्या क्या इंपैक्ट डाल रही है और उसको फील कर ले एक बार दिन में दो चार बार उसको, तो अपने आप ही छोड़ दे वो, ठीक है। तो कॉम्प्रिहेंसिव किस तरीके से चीज़ों को लेकर चल सकते हैं, कई बार आप लोगों ने देखा होगा जो मार्केटिंग को लेकर जो जो चीज़ें वो सारी बता रखी है, रिस्ट्रिक्ट करना फूड मार्केटिंग ये सूडो तरीके से, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें इनके द्वारा बताई गई है और इसके ऊपर काम करने के लिए भी सजेशन दिया गया है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, इसके बारे में इंपॉर्टेंट है। और अगर समझ में नहीं आ रहा है तो देख लो, अगर कोई बच्चा यहाँ पर ये ऐसी चीजें खाता है तो एक तो आप लोगों को कोई भी न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, उससे पेट भर जाएगा और नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बचपन में छोटे छोटे बच्चे यार ओबेसिटी यानी कि मोटापे का शिकार हो रहे हैं, देखा होगा आप लोगों ने, बच्चा छोटा सा है पर लेकिन ऐसा लग रहा है कि फूला हुआ है बिल्कुल, तो वो देखने को मिलेगा। और अक्सर गाँव में देखना आप लोग, गाँव में ऐसे बच्चे रेयरली देखने को मिलते हैं, हालांकि अब तो गाँव में भी देखने को मिले, सिटी में बड़ी फ्रिक्वेंटली देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि चौबीस घंटे ऐसे ही खाना खाया जा रहा है, तो ये आप लोग समझ सकते हैं। क्रोनिक जो डिजीज होती है ये आप लोगों को बड़ी फ्रिक्वेंटली देखने को मिलेगी, जैसे लाइफ स्टाइल डिजीज होती है, ठीक है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जो फंक्शन होते हैं बच्चों के, बेसिकली जो कॉग्निटिव फंक्शन होते हैं या एकेडमिक परफॉर्मेंस होती है, आप लोग सोचो एक बच्चा ऐसा है जो कि सिस्टमेटिक वे में हेल्दी खाना खा रहा है, प्रॉपर खेल रहा है, घूम रहा है, एक्सरसाइज कर रहा है, वो चीज़ों को उसको पढ़ाया जाए ज़्यादा याद रहेगा। फिर एक ऐसा बच्चा जो कि चिप्स ये सब खा खा के जिंदा हो रखा है, उसकी कैसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो ये जरूरी है यहाँ पर। इसी के साथ में आप लोगों को डेंटल हेल्थ, उनके आप लोग अगर दांत के बारे में बात करें ना, मैक्सिमम बचपन में उनके दांतों में कीड़ा लगा हुआ मिलेगा, उसकी कंडीशन खराब आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी के साथ में डिसरप्टेड ईटिंग हैबिट जो है वो फूड प्रेफरेंस के बारे में बात करें तो ढंग से किसी को पता नहीं है, बस खाना है पेट भर के, उन्हें कहते हैं खाने के लिए जी रहे हैं, जीने के लिए खाना चाहिए भाई साहब। आप लोग एक बात हमेशा ध्यान रखना, अगर ये पैटर्न आप लोगों ने फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, आधे से ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो आप लोगों की सुधर जाएंगी। मतलब ये कहते हैं अगर आप लोगों को खाना है, बेसिकली आप अगर आप लोगों को भूख है कि हाँ मुझे इतनी सारी भूख है, तो उस भूख को चार पार्ट में डिवाइड कर लो। बोलो कि सर कैसी बातें कर रहे हो, <laughs> मतलब कहने का यह है कि खाने से थोड़ा पहले आप लोग एक गिलास पानी पी लो, आप लोगों को देखने को मिलेगा आप लोग खाना यानी कि रोटी कम खाओगे, ठीक है। और जितनी भूख लगे, अगर ती-, तीन रोटी की भूख है आप लोगों को तो दो रोटी खानी है। ये माना जाता है कि आधा पोर्शन, लगभग वन बाई फोर्थ पोर्शन जो है वो हवा के लिए छोड़ दो, कि हवा भी पेट में आती है ना, उसके लिए भी जगह छोड़ दो थोड़ी सी। और हमेशा जब खाना खाने बैठो उसको आराम आराम से चबा कर खाओ, क्योंकि बीस से लेके पच्चीस मिनट में अगर आप लोग उसको खाओगे तो आप लोगों का पेट आप लोगों को कम खाने के अंदर भी भरा हुआ दिखेगा। पर लेकिन पाँच मिनट में अगर दस रोटी भाई साहब चपेट गए तो फिर पता चलेगा कि जब आराम आराम से दिमाग तक पहुंचा सिग्नल, और तब तक तो दस रोटी जा चुकी थी अंदर, अब वो दस रोटी फूलेंगी। <laughs> उन्हें वो आप लोगों ने कई बार डायलॉग सुना होगा कि ऊपर वाले या तो नान निकाल दे या फिर जान निकाल दे, तो वो वाली बातें देखने को मिलती हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को समझनी पड़ेगी। तो कैसे नेगेटिव इंपैक्ट होता है ओवरऑल हेल्थ के ऊपर में, वो समझना पड़ेगा। क्या क्या नेगेटिव हैबिट है गलत, ये किस तरीके प्रेफरेंस दिए जा रहे हैं, अपनी वेलबींग का रेस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है। इसी के साथ में अनहेल्दी डाइटरी जो है ये पैटर्न लाइफ लॉन्ग हैबिट बन जाता है, फिर इंसान जो है नहीं, पहले टाइम ऐसा था कि हाँ घर पे अगर कोई है नहीं है, नहीं कई बार आप लोगों ने सुना होगा पुराने टाइम पे भी अगर बात करें, जैसे अगर मम्मी है वो बाहर जा रही है तो घर पे खाना कौन बनाएगा, यानी कि खाना घर पे बनता है। कई सारे बड़े बुजुर्ग आप लोगों ने देखे होंगे वो घूमकर दुनिया में आ जाएंगे पर घर आकर ही खाना खाएंगे। तो ये आदत बहुत ही अच्छी आदत है अगर ढंग से देखा जाए तो, ठीक है। तो ये ऐसी आदत आप लोग भी अडेप्ट कर सकते हो अपने जो पापा पेरेंट्स वगैरह हैं, बाबा दादी हैं उनसे। इसी के साथ में न्यूट्रिशन जो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, डेंस फूड, तो ये डिक्रीज होते जा रहे हैं आज की डेट में, क्योंकि फालतू की चीज़ें हैं पेट भरने वाली, बताया ना अभी। और कई बार तो इमोशनली और साइकोलॉजिकल इंपैक्ट, मैगी दो मिनट में बनती है, वैसा मैगी एक ऐसी चीज़ बना दी कि हाँ ये तो बच्चों को खिलानी खिलानी है, उसके अंदर में न्यूट्रिशन आ रहा है आजकल मैगी के अंदर में। दलिया खाओ और फिर देखो न्यूट्रिशन, ठीक है। दलिया में दो चार सामान डाल लो, मेरे टाइप का दलिया बनाओ तो मजा भी आए। दलिया लो, बेसिकली अगर जो गेहूं होता है उसको नहीं मोटा मोटा जो गेहूं पीस लेते हैं उसके अंदर में थोड़ा साबूदाना डालो, फिर देखो कितना मजा आता है। ये ऐसा लगेगा आप लोगों को, मतलब एक बहुत ही शानदार तरीके से खाने में आप लोगों को बहुत मजा आएगा, ठीक है। दलिया हो गया, साबूदाना हो गया, और फिर देखो कितना अच्छे से उसमें दूध में बनाकर और फिर चीनी वीनी डालकर फिर खाओ, और फिर देखो कितना एंजॉय आप लोग उसे करते हो ठंडा करके, ठीक है। तो मतलब मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, और गर्मियों में तो बहुत ही अच्छा है यार ये शरीर के लिए, खासकर जो बाहर रह रहे हैं उसके लिए बहुत ही सस्ता ये फूड बोल सकते हो। दलिया तो ऐसी चीज़ है उसको पानी में बनाकर उसमें भी आप लोग खा सकते हो उसको आसानी से। तो ये सारी चीज़ें आप लोग लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हो। यूनाइटेड नेशन भी कहता है कि बच्चों का ध्यान रखना हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, और हमारा संविधान भी कहता है, खुद आप लोगों ने देखा होगा कि छह से लेकर चौदह साल के बच्चों का तो कम से कम ध्यान रख लो यार, और तो कुछ नहीं। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 1989 में यहाँ पर एक ट्रीटी को अडेप्ट किया और यहाँ पर बच्चों से रिलेटेड बेसिकली बातें की कि every human being under 18 year age जो है उसको बच्चा बोला गया, और यहाँ पर उनके अधिकार, उनकी एजुकेशन, कैसे उनकी लाइफ अच्छे से चलनी है, कैसे वो लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं, उनकी मेंटल हेल्थ किस तरीके से उनको बेसिकली फिजिकल और या फिर किसी भी तरीके से रेप, सेक्सुअल एक्सप्लोइट से बचाना है, ये किसके ये रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है अगर ढंग से देखा जाए। बचपन में आप लोगों ने कई बार एक चीज़ फील की होगी, 99% बच्चे फील करते हैं कि किसी ने किसी ने कभी ना कभी किसी ने किसी ने उनको छेड़ा होगा जरूर, ठीक है। कई बार इस तरीके के मेल आते हैं कि सर बचपन में ऐसी गलत हरकत की गई किसी ऐसे इंसान के द्वारा जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? ये पेरेंट्स की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, बड़े भाई बहन की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आप लोग यार दोस्त हैं आसपास में तो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि ऐसी दरिंदगी भरी निगाहों से देखने वाले लोगों से जो है बच्चों को बचाया जाए। बहुत सारे बच्चों से रिलेटेड रेप वगैरह आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सोचो एक बच्चा जो कि अभी तीन तीन चार चार साल की बच्चों के साथ में, यार समझ रहे हो आप लोग यहाँ पर कितनी घटिया हरकतें हैं ये, तो आप लोग समझ सकते हैं वो इंसान जो है इंसान नहीं रह जाता है फिर। तो इसलिए हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन चीज़ों को ढंग से लेकर चले। वर्ल्ड मोस्ट वाइडली जो रेक्टिफाइड ह्यूमन राइट ट्रीटी है यहाँ पर, ये कहीं ना कहीं ऐसा बोल सकते हो, और इंडिया ने भी इसको रेटिफाइड कर रखा है, मतलब हमारे पार्लियामेंट ने इसको बेसिकली क्लियर कर रखा है। तो 1992 में यहाँ पर ये आप लोगों के सामने निकल कर आई। तो ये बहुत ही बेसिक सी चीजें हैं यार, कल को अगर इनसे क्वेश्चन बने आप लोगों से तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, और खाने की आदत अपनी सुधारो, <coughs> देखना बहुत सारे लाइफ में जो है इंप्रूवमेंट आप लोगों को होते हुए नजर आएंगे।
ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि UPSC में डायरेक्ट भी पूछा गया है और ये एथिकल क्वेश्चन भी एक एथिकल इशू भी बन जाता है। बात की जा रही है do you think commercial advertisement need to be ethical, यानी कि कहीं ना कहीं अगर पैसा कमाना एक अलग बात है यार, पर लेकिन एटलीस्ट पैसा भी कमाओ तो इस तरीके से कमाओ कि लोगों को फायदा हो, ना कि नुकसान हो उससे। आप लोग लोगों को जहर बेच रहे हो, सिगरेट पिला रहे हो, गुटखा खिला रहे हो, उससे पैसा कमा रहे हो, या ये कैसी चीज़ है यार। अगर कोई इंसान आज की डेट में किसी को सही चीजें बता रहा है और उससे उसकी लाइफ जो है बन रही है और उससे कोई दूसरा इंसान पैसा कमा रहा है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है यार। पर लेकिन अगर कोई इंसान जो है सामने वाले की लाइफ बर्बाद कर कर पैसा कमा रहा है, गुड़ा ये गुटखा बीड़ी सिगरेट ये सामान बेच रहा है, तो ये बिल्कुल घटिया लेवल की चीज है यहाँ पर। तो इसलिए बोला गया कि इसके अंदर भी कम से कम इंसान की इंसानियत नहीं मरनी चाहिए। तो ये देखना पड़ेगा कि पैसे के लिए कितने गिर गए तुम, कि हाँ किसी भी हद तक जाकर कोई भी एडवर्टीजमेंट कर रहे हो, कितना भी घटिया। 2010 में UPSC ने प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा, आप लोग यहाँ पर इस टॉपिक से देखो तो ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है जो बच्चों के अधिकार के बारे में बात करते हैं। तो United Nation Convention on Right of the Child जो इसमें कंसीडर किया जाता है कि राइट एक तरीके से विकास का अधिकार है बच्चों को, राइट टू एक्सप्रेशन का अधिकार है, अभिव्यक्त करना अपने आप को, और राइट टू रिक्रिएशन ये होता है मनोरंजन, कि बच्चों को यार एंटरटेनमेंट भी होना चाहिए। बड़े तो खासकर अपने आप को इन चीजों में एक तरीके से संलिप्त कर लेते हैं, पर लेकिन बच्चों के बारे में कौन सोचे। तो only one, one three two three one two three, ये सारी स्टेटमेंट जो है इनके बारे में आप लोग याद रखना, करेक्ट है यहाँ पर, क्योंकि ये सारे के सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं, हमारा संविधान भी दुनिया भर के अधिकार देता है जब पार्ट थर्ड में आप लोग जाओगे और बच्चों के बारे में बातें की जाती हैं, तो इसको लेकर कुछ भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक और प्यारा सा क्वेश्चन है UN Convention on Right of the Child से रिलेटेड, यहाँ पर इसमें पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ध्यान से पढ़ोगे सारी चीजें अभी पढ़ाई यहाँ पर, तो ये आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा इसका सी, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों के लिए बन जाते हैं। एक और छोटा सा क्वेश्चन अगर बात करें, बात की जा रही है which of the following is not harmful effect of eating non nutrition food for the child, तो ये किसका आंसर क्या होगा यहाँ पर। तो child obesity, increase the risk of chronic disease, mental health या फिर नन ऑफ द अबोव। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर डेंटल हेल्थ बोला गया है, ठीक है। गलत चीजें खाने से मेंटल हेल्थ के साथ में डायरेक्ट रिलेशन नहीं देखा गया है, पर लेकिन हाँ फिर भी ऐसा तो है नहीं कि इंपैक्ट नहीं डालेगा, बीमार होगा तो बच्चा उसकी मेंटल हेल्थ भी खराब होगी, पर लेकिन फिर भी डायरेक्ट इंपैक्ट की बात यहाँ पर की जा रही है अगर देखा जाए तो। ऐसे क्वेश्चन भी बड़ी फ्रिक्वेंटली आप लोगों से पूछे जाते हैं, थोड़ा डिफरेंट एंगल से, ठीक है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और बाकी जो आंसर बोला है बताइएगा आप लोग, अगर आसपास में देखते हैं इस तरीके के एडवर्टीजमेंट, इसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं, तो अपना फीडबैक जरूर देना। तो लाइक या फिर डिसलाइक कर कर बता सकते हैं, पसंद आया फिर नहीं आया। अगर कोई डाउट है तो पूछ लिया करो, तो डाउट जो है वो दूर कर कर ही आगे बढ़ना है, ठीक है। और बाकी कभी भी कोई ऐसी चीज़ हो बच्चों को समझाओ कि ऐसी चीज़ें ना खाएं, हमेशा हेल्दी चीज़ों की तरफ कोई अपना आपको जो है डेडिकेट करें। पर लेकिन आप लोग देख सकते हैं उसकी तरफ को पैर उठते भी नहीं है। कोई बोले कि हाँ ठीक है डेली रेगुलर दाल रोटी खा लो, तो इंसान एक तरीके से ऐसा लगता है कि यार नहीं पिज्जा बर्गर भी होना चाहिए, उसकी तरफ को कूद कूद के जाएगा। पर लेकिन अगर किसी को लगता है कि हाँ इसी में हेल्दी है, तो एक हफ्ते तक दबा कर खिला दो उसको, ठीक है, कि पिज्जा और बर्गर ही मिलेगा सुबह शाम दोनों टाइम खाने में, ठीक है, नाश्ते में और दोपहर को लंच में और शाम को। तो इसको देखो फिर इंसान को इतने फिर उसको लगेगा कि नहीं यार कुछ अच्छा होना चाहिए, मतलब दाल रोटी होनी चाहिए। वही है कि जो घर में रहते हैं उनको लगता है यार बाहर पिज्जा बर्गर खा लो, जो बाहर पिज्जा बर्गर खाते हुए घूम रहे हैं उनको लगता है कि यार घर की रोटी मिल जाए। यही बात है यार, क्या बोले, बस दिमाग है, जहाँ बैठ जाए वहीं पे सही है, ठीक है। आप लोग ही क्या रहे बताना जरूर। दोस्तों ये जो न्यूज़ है ये खून खोलाने वाली है, यानी कि जब इंसान सुनता है ऐसी ऐसी हरकतें तो मन करता है कि घुस करना चाइना को पटक पटक कर मारे। आखिर क्या है पूरी न्यूज़ और क्या है बेसिक इन्फॉर्मेशन और क्या है करंट, सारी बातें डिस्कस करूंगा और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बताएंगे और इंडिया और चाइना के बीच में कुछ रिलेशन के बारे में बेसिक चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। बात की जा रही है यहाँ पर स्टेपल्ड वीजा के बारे में। ये स्टेपल्ड वीजा क्या है और क्यों अरुणाचल प्रदेश का जब भी नाम आता है ये स्टेपल्ड वीजा जो है वो न्यूज़ में आता है, और क्यों इंडिया जो है इसको अनएक्सेप्टेबल बोलता है, आखिर क्या है ये पूरा मुद्दा, क्यों हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर बार बार चाइना को मन करता है कि गरियाएं जाकर, ये आखिर क्या मुद्दा है पूरा समझते हैं। अभी चाइना के अंदर में एक particular summer world university game है, बेसिकली ये आप लोगों को चाइना के अंदर में देखने को मिल रहे थे। इसमें हमारे देश के आठ ऐसे खिलाड़ी थे जिनको उसमें पार्टिसिपेट करना था। उनमें से तीन खिलाड़ी जो थे वो थे अरुणाचल प्रदेश से। तो जो अरुणाचल प्रदेश से खिलाड़ी थे उनको चाइना ने नॉर्मल वीजा न देकर उनको स्टेपल्ड वीजा दे दिया। क्यों? क्योंकि चाइना ये मानता है कि जो अरुणाचल प्रदेश वाला रीजन है वो चाइना का ही रीजन है, मतलब उसको ये लगता है कि हमारा ही है। हम कहते हैं भाई साहब दारू पी रखी है क्या, उड़ जाओ यार, देख लो कौन है, किसकी सरकार बन रही है वहां पर, ये तो देख लो एक मिनट। चाइना इसको बोलता है ये मेरा रीजन है, और इसको क्या बताता है, इसको सदर्न तिब्बत बताता है, यानी कि तिब्बत का साउथ वाला पोर्शन। वो तो शुक्र मानो हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया कि तिब्बत तुम्हारा है, वरना हरकतें तुम्हारी ऐसी है नहीं है। तुमने तिब्बत भी जो है एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं वो गलत तरीके से अपने कंट्रोल में लिया, और ऊपर से हमारे अरुणाचल प्रदेश को बोला कि सब सदर्न तिब्बत है, ये भी मेरा होना चाहिए। तो ये आप लोग देख सकते हैं सदर्न तिब्बत, और इसको एक और नाम से पुकारता है, इसको बेसिकली जगनान के नाम से भी यहाँ पर जानता है। तो जगनान या फिर सदर्न तिब्बत आप लोगों को कहीं देखने को मिले तो समझ जाना। क्वेश्चन तो नहीं पूछेंगे कभी शायद इसके ऊपर। रीजन क्या है? रीजन ये है कि ऐसे शब्द को हम लोग नहीं चाहते प्रमोट करना, पर लेकिन अगर कहीं पर आप लोगों को दिखे कुछ ऐसी बात चल रही है कि हाँ चाइना क्या करता है, बार बार नाम चेंज करता रहता है किसी न किसी रीजन के अरुणाचल प्रदेश के अंदर में, क्योंकि रीजन इसका सीधा सीधा ये कि जब इंडिया और चाइना के बीच में एक लाइन खींची गई जिसको हम लोग मैकमोहन लाइन बोलते हैं, तो चाइना इस मैकमोहन लाइन को मानता ही नहीं है। वो कहता है कि हम इसको नहीं मानते हैं, ये एक ऐसे टाइम पर खींची गई जब हमारा जो चाइना है वो चाइना एग्जिस्टेंस में नहीं आया। मतलब देखो एक एक दोगलापन बताऊं मैं आप लोगों को, नहीं कहते कि कितना दोगला इंसान है, तो वो दोगलापन आप लोग देखो।
जब यहाँ पर ये साउथ चाइना सी में बात करते हैं तो ये बोलते हैं पूरा का पूरा साउथ चाइना सी हमारा है। क्यों? क्योंकि हमारे पूर्वज जो है इस पे राज किया करते थे, तो पूरा साउथ चाइना सी हमारा है। ऐसे तो हम लोग बोलते हैं कि भाई साहब सारा का सारा पूरा रीजन हमारा है, हमारे बहुत बड़े बड़े राजा हुए उन्होंने राज किया है। चलो ये तो बात एक हो गई कि हाँ पूरा का पूरा, मतलब पुरानी बातें मान रहे हैं यहाँ पर कि पूरा का पूरा ये रीजन हमारा है क्योंकि हमारे लोग यहाँ पर राज किया करते थे, मतलब अब इनके हमारे लोग हो गए। पर लेकिन जब यहाँ पर ये पर्टिकुलर एग्रीमेंट किया जा रहा था अरुणाचल प्रदेश को लेकर और मैकमोहन लाइन खींची जा रही थी यहाँ पर, उस टाइम पर जो ये सारी चीजें शिमला के अंदर में हुई हमारे देश के अंदर में, तो शिमला कन्वेंशन बोला जाता है 1914 का। तो जब 1914 में ये सारी चीजें हो रही थी तो उसको लेकर चाइना ये कहता है कि तब तक हम जो है हम इसको नहीं मानेंगे, हमारी जो मेन गवर्नमेंट है वो बाद में चलकर ये बेसिकली हमारे हाथ में सारी चीजें आई, इसलिए ये जो है ऐसी बातें जो अंग्रेजों के टाइम की थी तो हम इसको नहीं मानेंगे। मतलब तुम ये तो मानने के लिए तैयार हो कि साउथ चाइना सी पूरा तुम्हारा है क्योंकि तुम वहां पर रूल करते थे, तुम्हारे लोग वहां पर रूल करते थे, तुम्हारे ही लोगों ने ये एग्रीमेंट साइन किया, अब तुम इसको मानने के लिए तैयार नहीं हो क्योंकि तुम उस टाइम पर जो है आजाद नहीं थे। अबे इनको ना भगा भगा कर मारो, ठीक है। तो शिमला कन्वेंशन याद रखिएगा, उसके थ्रू यहाँ पर मैकमोहन लाइन है जो कि इंडिया और बेसिकली चाइना तो बोलना भी गलत होगा यहाँ पर, ये इंडिया और तिब्बत के बीच में हुआ करती थी, ठीक है। तो आज की डेट में वो तिब्बत को जो चाइना अपने कंट्रोल में लिए बैठा है, इसीलिए यहाँ पर इस पर्टिकुलर रीजन को क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि ये जो पर्टिकुलर रीजन है ये हो गया सदर्न तिब्बत, और यहाँ का कोई भी इंसान जो है उसको एक नॉर्मल वीजे की रिक्वायरमेंट है ही नहीं है, हम एक स्टेपल वीजा दे देंगे। स्टेपल वीजा ये बेसिकली जो वर्ड है ना स्टेपल, इसका मतलब है कच्चा, कच्चा वीजा, यानी कि फिक्स नहीं है कि हाँ ये कोई एक तरीके से वीजा है, कच्चा वीजा आप लोग बोल सकते हो। मतलब एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि एक ऐसा वीजा है जिसको नॉर्मली वीजा की कैटेगरी में आप लोग नॉर्मली नहीं रखते हैं, और जब जब चाइना यहां पर इसके बारे में बात करता है हमने आज तक भी इसको एक्सेप्ट नहीं किया है कि हाँ कोई ऐसा वीजा भी यहां पर है, ठीक है। पर लेकिन ये दो हमारे देश के लोगों को यहाँ पर ये ऐसा वीजा प्रोवाइड कराता है, ये याद रखना। बदतमीजी क्या है, एक तो अरुणाचल प्रदेश के लिए और दूसरा जम्मू एंड कश्मीर के लिए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि अक्साई चिन वाला पोर्शन आप लोगों को यहाँ पर चाइना के कंट्रोल में है। तो यहाँ पर आज की डेट में ये उसको भी अपना रीजन बताता है। अगर आप लोगों से कोई पूछे कि कब से कब तक यहाँ पर चीजें चल रही हैं, 2005 से तो इसने ये हरकतें करना स्टार्ट की अरुणाचल प्रदेश को लेकर, ठीक है। और अभी रिसेंटली 2008 और 9 में इसने ये चीजें स्टार्ट करी करना जम्मू एंड कश्मीर को लेकर, यानी कि इन दो रीजन के लिए ये स्टेपल वीजा देते हैं। और ये पूरा का पूरा मुद्दा क्या है, पूरा का पूरा मुद्दा है सामने वाले को चिढ़ाने का, यानी कि इनको पता है कि ऐसी बात हम लोग बोलेंगे चाइना जो है बेसिकली इंडिया वाले जो है वो चिढ़ेंगे और फिर उल्टी सीधी वह तू तू मैं मैं होगी, वो हरकतें इनको चाहिए। इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि इसकी ऐसी हरकतें करने की वजह से हमारा रीजन जो कि हमारा है उस पर कहीं ना कहीं एक डिस्कशन स्टार्ट हो जाता है कि चाइना और इंडिया के बीच में डिस्प्यूटेड रीजन है। मतलब ये इसको ये दिखाने की कोशिश करते हैं इंडिया का रीजन नहीं है, ये डिस्प्यूटेड रीजन है, ये एक लड़ाई वाला रीजन आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे जैसे जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन को आप लोग देखो, कई सारे लोग क्या बोलेंगे जम्मू एंड कश्मीर एक ऐसा मुद्दा है जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लड़ाई का मुद्दा है। भाई साहब, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लड़ाई का मुद्दा कैसे हो गया वो? वो तो ऑलरेडी जो राजा थे उस टाइम पर उन्होंने साइन किया था एक्सेशन जो एग्रीमेंट प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में, वो हमारा रीजन है, वो लड़ाई का रीजन है ही नहीं है। लड़ाई का रीजन तो तब होता अगर बंटवारा हो भाई साहब दोनों के बीच में कि ये तुम्हारा ये मेरा, तुम्हारा कहां से हो गया वो? वो तो बाकायदा साइन करके हमारा है, वो बाकायदा हमारे बेसिकली पार्ट में मिल चुके थे भाई साहब उस टाइम पर जो राजा थे, तो तुम्हारा कहां से हो गया? तो ये कोई मुद्दा नहीं है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। अगर कोई आप लोगों से पूछे मेन मुद्दा क्या है आज की डेट में, आप लोगों ने देखा होगा जहां भी कोई बात होती है हम लोग क्या बोलते हैं, पाकिस्तान के साथ में कभी व्यापार नहीं करेंगे जब तक वो टेररिज्म को खत्म न कर दे, ठीक है। तो टेररिज्म मेन मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा, ना कि मेन मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा क्या, ना कि मेन मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा जम्मू एंड कश्मीर वाला या फिर चाइना और इंडिया के बीच में अरुणाचल प्रदेश वाला। तो ये बात आप लोग ध्यान रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछ ले जाते हैं, तो आप लोग कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो अभी जो मुद्दा चल रहा है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया। तो यहाँ पर दोनों तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या करते हैं, बार बार स्टेपल वीजा की बात करते हैं, तो इसलिए हमारे जो खिलाड़ी थे बेचारे, सोचो उन्होंने कितनी मेहनत की होगी, पर्टिकुलर कोई गेम आएगा उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, अब वो पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाए चाइना की ये गंदी हरकतों की वजह से, ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पर ये सारी चीजें फिर निकल कर आती हैं। तो इंडिया का जो रेस्पॉन्स रहता है, कुछ भी ऐसी हरकतें आती हैं तो हमारे भाई साहब पूरा रेस्पॉन्स आता है, हम लोग ढंग से इसके बारे में बातें करते हैं, हम लोग प्रॉपर एक रेस्पॉन्स देते हैं यहाँ पर कि एक तरीके से प्रोटेस्ट किया जाता है, डिप्लोमेटिक जो एफर्ट भी डाले जाते हैं कि चाइना ऐसी बदतमीजी नहीं काटे। Refuse to accept the staple visa, हम लोगों ने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया। और सबसे बड़ी बात है हमारी सोवरेनिटी का हनन है यार, मतलब तुम इनकी हरकतें देखो यार, मतलब एक नहीं कहते कि गंदी हरकतें कितनी है। हमारे देश के अंदर से तुम चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर निकाल कर ले जा रहे हो। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर नाम भी अपना रख रखा है इसमें पहले चाइना, क्योंकि तुम पैसा दे रहे हो, जमीन वाले किसी को पूछ ही नहीं रहे, मतलब अपने आप ही बस ए, वही तो वो वाली हरकतें आप लोग देख सकते हैं। और चाइना की ये नीति है, हमेशा क्या करता है कि किसी पर्टिकुलर देश के दो रीजन अपने कंट्रोल में कर लेता है और फिर बोलता है कि ये वाला छोड़ दूंगा, ये वाला मुझे दे दे। ऐसा ही इसे भूटान के साथ में कर रहे हैं, ऐसा ही हमारे साथ में कर रहा है, ऐसा ही अलग अलग देशों के साथ में करता है। तो ये बदतमीजी इसकी देख रहे हो किस लेवल पर जाकर ये खेलता है, अपने आप को बहुत बड़ा खिलाड़ी समझता है, पर ये इतना बदतमीज है, इसकी वजह से पूरे रीजन में अशांति रहती है। आज की डेट में चाहे आप लोग इस पर्टिकुलर रीजन में बात करें, चाहे ओशन वाले रीजन में बात करें, चाहे यहाँ पर इसकी हरकतें कॉन्टिन्यूसली आप लोगों को देखने को मिलती है। और ये रीजन इतना ज्यादा न्यूज में रहता है, इसकी वजह से बार बार यहाँ से कई बार क्वेश्चन भी बन जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा यहाँ पर इस रीजन के बारे में। स्टेपल वीजा मैंने आप लोगों को बता दिया क्यों न्यूज में, सारी बातें बता दी। अब एक छोटी सी इंफॉर्मेशन यहाँ पर इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड ये है कि जिसको ये नहीं पता कि वीजा और पासपोर्ट में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले तो ये बताओ कि किस किस के पास में पासपोर्ट है, है किसी के पास में? जिसके पास में नहीं है वो बनवा लेना, ठीक है। घूमने चलेंगे अरुणाचल प्रदेश में। <laughs> मतलब चाइना वालों को ना मतलब अलग ही लेवल का मजा आता है, मतलब एक अलग ही लेवल की नहीं प्राणी है जो बदतमीजी होते हैं वो सारी बदतमीजी करते हैं बिल्कुल, ठीक है। चलिए जो भी है, अरुणाचल प्रदेश हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। नहीं मानेंगे तो सनी देओल को बोलेंगे कि एक मूवी उधर भी बना दो ताकि चाइना वाले इधर को भटके ना आगे, ठीक है।
तो जो वीज़ा होता है बेसिकली वो किसके द्वारा दिया जाता है, जिस कंट्री में आप लोग विजिट कर रहे हो, ठीक है, तो उसके द्वारा वीज़ा दिया जाता है। और जो पासपोर्ट होता है वो किसके द्वारा दिया जाता है, वो अपने खुद की कंट्री के द्वारा दिया जाता है। तो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री जो है वो पासपोर्ट देती है, और होम मिनिस्ट्री जो है नॉर्मली अगर देखा जाए तो एक जो वैलिड सर्टिफिकेशन होता है वो होम मिनिस्ट्री के द्वारा किया जाता है, क्योंकि हमारे देश के अंदर में कोई एंट्री कर रहा है, ठीक है। नॉर्मली अगर बात करें तो यहाँ पर ये पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलता है, पर लेकिन आज के डेट में वीज़ा फ्री एंट्री आप लोगों ने सुना होगा कई सारे देश में, तो उन देश के साथ में अच्छे रिलेशन है, वो कह रहे हैं कि क्या करोगे वीज़ा का। अब स्टेपल वीज़ा के बारे में अगर बात करें तो इसका नाम स्टेपल डालो ना कि स्टेपल कर दो इसको, तो इसको स्टेपल किया जाता है या फिर पिन लगाया जाता है, यानी कि ऐसा है ये एक तरीके से अनस्टैम्प्ड, यानी कि इसके ऊपर कोई स्टैंप नहीं लगा होता है, कोई मोहर नहीं लगी होती है, जस्ट पासपोर्ट के साथ में इसको अटैच करने की कोशिश की जाती है ऐसे पिन लगाकर, ठीक है। जबकि एक नॉर्मल वीज़ा रहता है वो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं उसको फिक्स किया जाता है और स्टैम्प किया जाता है डायरेक्टली ऑन पासपोर्ट कि हाँ यहाँ यहाँ आप लोग विजिट किए हो तो उस पर तुरंत आप लोग की मोहर जो है लग जाएगी, कहीं अगर घूमने गए हो तो, ठीक है। अगर घर वालों ने उठा के देख लिया पासपोर्ट तो समझ जाएंगे अगर कोई बाहर बाहर घूम रहा है इधर उधर, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो ये इसके बीच में कंफ्यूजन आप लोग को नहीं होना चाहिए। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है। तो वो क्या होता है, एक तरीके से अटैच होता है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन भी आप लोगों से डिस्कस कर लेते हैं, इसी बहाने से कई सारी बातें और जानने को मिल जाएगी कि बेस्ट डिस्क्राइब कौन करता है स्टेपल्ड वीजा को। तो यहाँ पर जब सारी स्टेटमेंट पढ़ोगे तो जो लास्ट वाले स्टेटमेंट है बोला गया it is a visa that is attach to a separate piece of paper instead of being stamped directly to in the passport, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी जो डेफिनेशन है ये इसको डिफाइन करती है स्टेपल वीजा को। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बने तो कंफ्यूज आना आप लोगों को कतई नहीं है, ठीक है। इंडिया और रिलेशन के, जो इंडिया और चाइना के रिलेशन के बारे में जब बात करते हैं, अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले भी। 2017 में UPSC ने क्वेश्चन पूछा, आप लोग देखते हैं कि चाइना की बदतमीजी क्या होती है, बोलते हैं कि भाई साहब इकोनॉमिक रिलेशन अच्छे बना लो बस मेरे साथ में, मतलब तुम हमारे साथ से व्यापार कर करके पैसे कमा लो और ऊपर से हमारी बाउंड्री पर जो है आके हमारे ही हम ही को आंख दिखाओ और फिर बोलो कि इसको छोड़ो बाद में डिस्कस कर लेंगे, पहले व्यापार कर लो। ये अच्छी बात है। ऐसे ही आप लोगों को देखने को मिलेगा पाकिस्तान के साथ में रिलेशन के बारे में बातें, हम साफ साफ बोलते हैं टेररिज्म को पहले खत्म करो, उसके बाद में तुम्हारे साथ में सोचेंगे कैसा व्यवहार करना है, ठीक है। तो ये कंडीशन है। तो क्वेश्चन और टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और कई बार लोकेशन की भी बातें की जाती है, खासकर जब इंडिया और चाइना के रिलेशन के बारे में आती है। तो बेसिक चीज़ें आप लोग जब रखोगे याद तो एग्जाम में कंफर्टेबल फील करोगे, चाहे प्रीलिम्स में पूछे, कोई इंटरव्यू में पूछे, कोई मेंस में पूछे, कहीं भी पूछ ले, अगर कुछ चीज़ें प्रैक्टिस कर लोगे तो फिर कंफ्यूज आओगे नहीं, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, कोई डाउट हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा। कैसा लगा आर्टिकल और चाइना के लिए कुछ शब्द लिख सकते हो अच्छे से मन में हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। दोस्तों जब भी कोई ऐसा टॉपिक दिखा करे तो उसके ऊपर आप लोग स्टार लगा सकते हैं कई सारे रीजन की वजह से। मतलब कि जैसे एक तो आप लोग अगर दो देश के रिलेशन के बारे में कोई पूछे तो आप लोग बात कर सकते हैं यहाँ पर कि अच्छा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की मिलिट्री बेसिकली एक तरीके से विजिट के बारे में। दूसरा कहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिल रही है, तो यहाँ पर है कोकस द्वीप, कोकस आइलैंड, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो एक मैप बेस्ड क्वेश्चन भी आप लोगों के यहाँ से बन जाता है, तो एक बार आप लोग देख लीजिए ताकि आप लोगों के माइंड में कंफ्यूजन न रहे।
तो आइए आप लोग को ऑस्ट्रेलिया लेकर चलते हैं। ये ये बात, ये देखिए, ठीक है। तो ये आप लोगों को एग्जैक्ट लोकेशन समझ में आ रही है कहाँ है? नहीं समझ में आ रही तो फिर से दिखा देते हैं। आप लोग यहाँ पर देखो, समझ में आ गया? तो एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रही है? तो ये लोकेशन, अरे ये तो कोई और आ गया क्या भैया? कोकस आइलैंड था ना ऑस्ट्रेलिया वाला। ओके, ठीक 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 ठीक, यही है, ठीक है। इसके साथ में नाम अगर यहाँ पर आप लोगों को K double E L I N G Keeling के नाम से भी अगर बोले तो कोकस किलिंग आइलैंड, तो दोनों इसी के नाम है, यानी कि गंगाधरी शक्तिमान है। इसकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर increasing Chinese naval presence in Indian Ocean, तो इसलिए यहाँ पर चाइना की बदतमीजी को रोकने के लिए भी यहाँ पर ये हरकतें आप लोगों को देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट है यार, आप लोग इसकी लोकेशन देखिए। और चाइना कई बार उल्टी सीधी हरकतें यहाँ पर करता है, और हमारी इंडिया यानी कि हमारा देश और यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारी नेवी और एयरफोर्स मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं बेसिकली ऑस्ट्रेलिया के साथ में। इंपॉर्टेंट क्या है कि हमारा जो गगनयान मिशन है उसमें भी यहाँ पर काम करते हुए हम लोग साथ में नजर आएंगे। और इसी के साथ में आप लोग को एक एक्सरसाइज का नाम पता है जिसको बोलते हैं मालाबार एक्सरसाइज। मालाबार एक्सरसाइज तो है स्टार लगाने वाली एक्सरसाइज, क्योंकि मालाबार एक्सरसाइज एक ऐसी एक्सरसाइज है जिसमें इंटरेस्टिंग बात बताऊं आप लोगों को, ऑस्ट्रेलिया को हम लोगों ने ज्वाइन करने से मना कर दिया था। <clears throat> ये एक्सरसाइज जो थी 1992 में स्टार्ट हुई थी इंडिया और यूएसए के बीच में, ठीक है। आगे चलकर यहाँ पर इसमें जापान भी ऐड हो गया। जापान कब ऐड हुआ ये आप लोगों को बताना है, क्वेश्चन कई बार पढ़ा चुका हूँ। फिर इसमें ऑस्ट्रेलिया को जब ऐड करने की बात की गई थी तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने स्टार्टिंग में चाइना के प्रेशर में आकर उस टाइम पर जो इनके लीडर थे उन्होंने इस एक्सरसाइज को ज्वाइन करने से मना कर दिया था। फिर जब ऑस्ट्रेलिया ने बाद में इच्छा दिखाई, वहां पर पॉलिटिकल पार्टी चेंज हुई, फिर इंडिया ने बोल दिया कि तुम्हारी फॉरेन पॉलिसी इतनी पिद्दी सी है कि तुमको कोई आके कुछ भी बोल दे तुम चेंज कर लोगे। यूएसए ने हमारे ऊपर तांडव किया भाई साहब, पूरा भंगड़ा किया कि एस फोर हंड्रेड सिस्टम मत खरीदो। हमने बोला खरीदेंगे। यूएसए ने बोला सैंक्शन लगा दो, हमने बोला लगा लो तुमको जो लगाने हैं, ठीक है, तुम हम पे सैंक्शन लगाओगे हम तुम पे सैंक्शन लगा देंगे। तो मतलब कहने का ये है कि अगर तुम्हारी फॉरेन पॉलिसी, तुम्हारी सिक्योरिटी जो है सारी ताक पे लग जाती है एक मिनट में किसी देश के प्रेशर में आकर, तो मतलब क्या अस्तित्व रह गया, तुम रियलिटी में सोवरन कंट्री हो यार, ऐसी हरकतें करते हो कई बार। तो फिर बाद में चीज़ें इनको भी समझ में आई और फिर यहाँ पर अपने बोल्ड डिसीजन भी इनके द्वारा कई सारे लिए गए, चाइना को साइड में फेंका गया। अभी आज की डेट में इंडिया के साथ में अच्छे रिलेशन है। आप लोगों ने देखा हमारी इसरो के द्वारा भी कंफर्म किया गया है कि हमारा जो पीएसएलवी है उसका एक पार्ट जो है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के एक पर्टिकुलर पोर्शन में जाकर गिरा। एक बच्चा कह रहा है कि सर उससे कोई नुकसान तो नहीं हुआ, उसकी भरपाई भी करनी होती है क्या? जी हाँ, भरपाई भी करनी होती है, इसके लिए कानून भी है, पर लेकिन लग नहीं रहा है कि ऑस्ट्रेलिया जो है हमसे बोलेगा कि भरपाई कर दो जैसी सिचुएशन अभी चल रही है, और उससे कोई ऐसा कोई नुकसान भी नहीं हुआ कि यहाँ पर उसकी वजह से कोई बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया हो। तो ये बातें आप लोग बोल सकते हैं। तो डेब्रीज वाला जो रिसेंटली अभी आर्टिकल डिस्कस किया था मैंने आप लोगों से, उसके साथ में कनेक्ट करके देख सकते हो, तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो कंफ्यूजन माइंड में आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में याद रखिएगा। डाउट, समस्या, परेशानी हो तो उसको दूर करना है, ओके।
दोस्तों, हम लोग यहाँ पर बात करेंगे कि स्कीम के बारे में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये स्कीम जो है इसको एक अम्ब्रेला स्कीम बोला जा रहा है। अम्ब्रेला स्कीम क्या होता है? अम्ब्रेला स्कीम एक ऐसी स्कीम होता है जिसके अंदर काफ़ी सारी छोटी-छोटी चीज़ें जो है, ये छोटी-छोटी स्कीम जो है वो कवर कर ली जाती है ताकि एक पर्टिकुलर एरिया को ढंग से कवर किया जा सके। जैसे स्वच्छ भारत मिशन हमारे देश में स्टार्ट किया गया तो स्वच्छ भारत हॉस्पिटल, स्वच्छ भारत विद्यालय, स्वच्छ भारत मोहल्ला, पता नहीं क्या क्या स्टार्ट कर दिए गए। तो स्वच्छ भारत मिशन एक अम्ब्रेला स्कीम थी और उसके नीचे छोटी-छोटी स्कीम वो आप लोगों को यहाँ पर अलग-अलग नाम से देखने को मिली। ऐसे ही एक स्कीम है जिसका नाम है पीएम यशस्वी। तो पीएम यशस्वी जो है इसको अम्ब्रेला स्कीम बोला जा रहा है। अम्ब्रेला स्कीम क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि पहले तो इसकी फुल फॉर्म देखिए, ये है पीएम यंग अचीवर, यानी कि जो यंग एक तरीके से स्टूडेंट हैं, अचीवर के बारे में बात की जा रही है जिन्होंने कुछ अचीव किया है। Scholarship award scheme for vibrant India, तो ये फॉर ओबीसी एंड अदर, एक तो होता है ओबीसी कम्युनिटी के लिए, ये है सबके लिए भी एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं। तो ये स्कीम जो है इसको इम्प्लीमेंट करने की बात यहाँ पर की गई। तो यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट करने वाली एजेंसी कौन सी है पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए, और किस किस के लिए है आप लोगों को उसके बारे में भी अभी आइडिया लग जाएगा। जैसे कि सबसे पहले तो ministry of social justice and empowerment जो है वो इस अम्ब्रेला स्कीम को इम्प्लीमेंट कर रही है, जिसका नाम है PM young achiever basically scholarship award. ये स्कीम फॉर वाइब्रेंट इंडिया, ये अदर कम्युनिटी, इसी के साथ में एससी, इसी के साथ में D notified nomadic, semi nomadic जो ट्राइबल कम्युनिटी होती है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, उन सब के लिए स्कीम यहाँ पर बेसिकली इंप्लीमेंट की जा रही है। यानी कि आप लोगों को ये देखने को मिलेगा प्री मैट्रिक जो स्कॉलरशिप है फॉर ओबीसी, इसी के साथ में यहाँ पर सारी की सारी जो भी यहाँ पर ये कम्युनिटी है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन उन सबके लिए, सबके लिए यहाँ पर post matric, top class, top class, यहाँ पर एजुकेशन स्कूल, और इसी के साथ में यहाँ पर construction of hostel for OBC boys and girls. तो ये स्कीम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है जो कि रिसेंटली अभी इंप्लीमेंट करने की बात की गई, तो ministry of social justice and empowerment के द्वारा, ठीक है। तो किस पर्टिकुलर पर्पज के लिए पीएम यशस्वी अगर डायरेक्ट आप लोगों से लिखकर बोलने लगे कि ये स्कीम जो है वुमेन एम्पावरमेंट के लिए है, कुछ भी ऐसे कोई भी एक वो बोल दे एक पर्टिकुलर एक स्टेटमेंट देकर आप लोगों के लिए, तो आप लोग कंफ्यूजन में आ जाओगे। तो हल्का सा आइडिया इस पर्टिकुलर स्कीम के बारे में आप लोग रख सकते हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन नहीं है यहाँ पर, ये याद रखना, ये ministry of social justice and empowerment जो इंप्लीमेंट करने वाली है। नॉर्मली ऐसी चीज़ों के लिए हम लोग बोलते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन काम कर रही होगी, और पहला स्टेटमेंट वही मिलेगा आप लोगों को अगर क्वेश्चन यहाँ से बनता है तो, ठीक है। दोस्तों कई बार कल्चर से रिलेटेड कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों से पूछे जाते हैं, तो उसी में से एक है यहाँ पर ये आदि पेरुकु सेलिब्रेट किया जाता है कहाँ पर, ये डेल्टा डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में। तो यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर सेलिब्रेशन के बारे में बात करेंगे, फिर डेल्टा डिस्ट्रिक्ट्स क्या है, यानी कि एक कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं है, ये कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो कहाँ पर हैं ये लोकेटेड, तो ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। अभी यहाँ पर अगर बात करूँ, ये है आदि बेसिकली पेरुकु, ठीक है। तो यहाँ पर आदि पेरुकु जो है, जिसको दूसरे नाम से भी आप लोग जानते हैं, ये क्या है, ये है पथिनिष्टम, ठीक है, पेरुकु। तो ये एक तरीके का फेस्टिवल टाइप में सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु के अंदर में। तो तमिलनाडु के अंदर में यहाँ पर बेसिकली आप लोग बोल सकते हैं कि जो पानी है यानी कि जो वाटर है उसका आभार एक प्रस्तुत किया जाता है। एक तरीके से पानी जिस तरीके से हमारी लाइफ में रोल प्ले करता है और कहीं ना कहीं जैसे मानसून आती है उसके लिए भी यहाँ पर एक सेलिब्रेशन आप लोग इसको बोल सकते हैं। ये पर्टिकुलर सेलिब्रेशन जो है तमिलनाडु का जो लोकल कैलेंडर है उसके हिसाब से अट्ठारहवें दिन पड़ता है। यहाँ पर अगर बात करें उनके आदि महीने के, तो उसी के नाम पर इसका नाम आदि पेरुकु इसका नाम रखा गया है, ठीक है। तो जो कैलेंडर है उसके हिसाब से यहाँ पर रखा गया और ये कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि एक ऐसी चीज़ को अप्रिशिएट करता है। यहाँ पर एक जो शुरुआत होती है जिसमें आप लोग बोल सकते हैं कि नदी का जलस्तर बढ़ता है और लोग जो हैं कहीं ना कहीं अपना जैसे कि चावल वगैरह बोने हैं वो सारी चीज़ें और कोई भी वनस्पति जो है उसके लाभ उठा पाते हैं, यानी कि एक तरीके से मानसून के एक आप लोग महीने में यहाँ पर ये सारी बातें देख सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात क्या है यहाँ पर, ये कावेरी रिवर जो है, कावेरी रिवर का जो डेल्टा है यहाँ पर, उस पर आप लोगों को ये चीज़ें देखने को मिलेगी। मतलब क्या है इसका मतलब यहाँ पर आप लोगों के लिए ये है, जैसे अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर ये हो गया तमिलनाडु, तो तमिलनाडु में जो कावेरी रिवर है यहाँ पर जब वो गिरती है आकर पर्टिकुलर एरिया में तो वो डेल्टा बनाती है। तो जो डेल्टा बनाती है मतलब एक तरीके से टूट टूट कर ऐसे अलग अलग धाराओं में आकर बहकर गिरती है। तो यहाँ पर उसमें कई सारे डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरती है। तो तमिलनाडु के अंदर में जो पर्टिकुलर एरिया है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग डेल्टा डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है। तो यहाँ पर उसी से रिलेटेड ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है और कावेरी रिवर से ये डायरेक्ट कनेक्टेड आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो लोग जो है इकट्ठे होते हैं यहाँ पर, सेलिब्रेशन करते हैं अच्छे से, खाना वाना इस तरीके से ना पूज पूजते हैं। जैसे कि आप लोगों ने नॉर्मली छठ पूजा देखी ना बिहार के अंदर में और कई सारे जो और एरिया हमारे देश में सेलिब्रेट की जाती है, उसी के साथ में कनेक्ट करके देख सकते हैं। पर लेकिन यहाँ पर ये थोड़ी सी अलग तरीके से सेलिब्रेशन देखने को मिलते हैं। हमारा देश ना यार बड़ा प्यारा सा देश है, बहुत सारी कल्चर चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। लोकल एरिया पर कई सारे फेस्टिवल देखने को मिलेंगे। हम पेड़ों की पूजा करते हैं, फसल की पूजा करते हैं, पानी की पूजा करते हैं, इवन गोबर तक की पूजा करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा दीपावली के बाद में गोवर्धन पूजा एक तरीके से सेलिब्रेट की जाती है। तो आप लोग हमारे देश के जो लोग हैं और खासकर जो कल्चर है वो कहीं ना कहीं नेचर के साथ में कनेक्टेड है। इसलिए बोला जाता है कि हम दुनिया में एक अकेले लोते ऐसे देश हैं जो कि नेचर से सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, ये आप लोग जानते हैं। कहीं आप लोगों ने देखा हो कुएं को खाना खिला रहे हैं, कहीं चींटियों को आटा डाल रहे हैं। ये क्या है, ये कहीं ना कहीं हमारी कल्चर का पार्ट है और जो अप्रिशिएट करने लायक भी है और सेलिब्रेट करने लायक भी है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, इसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं।
दोस्तों नेशनल लेवल की न्यूज़ है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन्हें बोलते हैं कि स्टार लगाने वाली न्यूज़ आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं। आप लोग जब हमारे संविधान के अंदर में जाकर झांकोगे तो पार्ट थर्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें फंडामेंटल राइट के बारे में बात की जाती है और माइनॉरिटी भी आप लोगों को देखने को मिलती है। आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 जो रहते हैं वहाँ पर माइनॉरिटी के बारे में बात की जा रही है। तो ये एक न्यूज़ है जो कि हमारे बेसिकली माइनॉरिटी कम्युनिटी के बारे में बात करेगी। उनके लिए एक स्कीम है जिसका नाम है यहाँ पर नया सवेरा स्कीम। तो नया सवेरा स्कीम जो है उससे कई सारे स्टूडेंट जो है उनको फायदा हुआ है। तो एक लाख बीस हजार जो माइनॉरिटी स्टूडेंट हैं उनको फायदा मिला है यहाँ पर। तो सबसे पहले तो माइनॉरिटी में आता कौन कौन है अगर आप लोग बोले यहाँ पर, तो हमारे देश के अंदर में जैसे सिख, जैन, मुस्लिम, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट और फारसीज, टोटल मिलाकर सिक्स माइनॉरिटी कम्युनिटी है। तो ये जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है यहाँ पर, इनके लिए बेसिकली जो इनके खासकर जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्कीम यहाँ पर है, जिससे एक लाख बीस हजार से ज़्यादा लोग जो है उसका फायदा उठा चुके हैं। तो नया सवेरा स्कीम जो है ये लॉन्च की गई मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी के द्वारा। और इस स्कीम का बेसिक पर्पज क्या है? बेसिक पर्पज यहाँ पर ये कि इंपावर किया जा सके स्टूडेंट को जो माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, ताकि वो अपने आप को कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकें और आगे चल के पार्टिसिपेट कर सकें गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब के अंदर भी। यानी कहने का मतलब आप लोग ये बोल सकते हैं कि डायरेक्टली यहाँ पर सरकार जो है वो सपोर्ट प्रोवाइड करा पा रही है माइनॉरिटी कम्युनिटी के स्टूडेंट्स के लिए, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो यहाँ पर इनको स्पेशल कोचिंग प्रोवाइड कराई जाती है ताकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम ये हैं ये बेसिकली क्वालिफाई कर सके और वेरियस कोर्सेज के अंदर भी यहाँ पर एडमिशन ले सकें। अभी रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा कई सारे स्टेट जो हैं वो भी यहाँ पर, कई सारे जो स्टेट की गवर्नमेंट है वो भी यहाँ पर UPSC एंड स्टेट पीसीएस की जो सर्विसेज हैं बेसिकली उसके लिए कोचिंग्स प्रोवाइड करा रही हैं, ठीक है। पर लेकिन वहाँ पर दिक्कत ये रहती है, जैसे कुछ स्टूडेंट थे वहाँ पर कनेक्टेड थे तो उनसे मुझे पता चला दिक्कत क्या रहती है। दिक्कत ये रहती है, मान लीजिए वहाँ पर कोई पढ़ा रहा है आईएएस ऑफिसर, ठीक है, फिलहाल के टाइम पर, तो कई बार प्रॉब्लम ही क्या रहती है, कई बार प्रॉब्लम ये रहती है कि मान लीजिए उसका कहीं और ट्रांसफर हो गया, कोई और इशू हो गया, ठीक है, बहुत सारे ऐसे काम रहते हैं, classes प्रॉपर नहीं चल पाती हैं, तो कई सारे ऐसे इशूज देखने को मिलते हैं। पर लेकिन हाँ ये है कि कम से कम एटलीस्ट कोई सोच रहा है इसके बारे में तो ये अप्रिशिएट करने वाली बात है यहाँ पर। और माइनॉरिटी कम्युनिटी के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो ये भी आप लोग यहाँ पर याद रखते हैं कि कहीं ना कहीं संविधान से रिलेटेड भी आप लोग पोर्शन यहाँ पर याद रखिएगा, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर बन जाता है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं। सबसे पहले हमारे देश में किस कम्युनिटी को माइनॉरिटी कम्युनिटी का दर्जा दिया गया और रिसेंटली अभी किसको दिया गया, ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आप लोग आंसर जरूर दोगे। दोस्तों स्टेट के बारे में जो न्यूज़ है ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप लोग बोल सकते हैं। जिस समाज में हम लोग रहते हैं वहां पर उस समाज में जानवर भी हमारी समाज या सोसाइटी का पार्ट आप लोग बोल सकते हैं, हम लोग उनसे अलग नहीं है।
अभी यहाँ पर अगर संख्या किसी की बढ़ जाए, मान लीजिए इंसानों की संख्या बढ़ गई तो हम लोग क्या बना, हम लोग क्या चलाते हैं, हम लोग परिवार को कंट्रोल करने के लिए कहीं ना कहीं परिवार नियोजन प्रोग्राम चलाते हैं। ऐसे ही सरकार यानी कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उत्तर प्रदेश की, उसने एनिमल बर्थ कंट्रोल ये सेंटर की बात की गई है ऑल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर में, यूपी के अंदर में। मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर यह है कि बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट अभी रिसेंटली देखने को मिल रहे हैं जिसमें कुत्ते जो हैं उनकी संख्या जो है बढ़ती जा रही है और कई सारे ये लोगों को काट रहे हैं और उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अगर ज़्यादा संख्या बढ़ जाए तो फिर दिक्कतें होती हुई नजर आएंगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए इनके द्वारा ये स्टेप उठाया गया है। तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया है एनिमल बर्थ कंट्रोल सेंटर। और सबसे बड़ी बात क्या है, ये हर एक म्युनिसिपैलिटी के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कहीं ना कहीं इफिशिएंट वे में अगर इसको इंप्लीमेंट कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं जो डॉग्स अटैक है, यानी कि जो कुत्तों के काटने के कई सारे जो इंसिडेंट सामने निकल कर आ रहे हैं अभी रिसेंटली, तो वो कम होते हुए नजर आएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ही रहती है, देखो जब भी कोई कुत्ता है, अगर आप लोग किसी मोहल्ले में जाते हो और वहां पर आप लोग नए हो तो वो आप लोगों के ऊपर तुरंत जो है वो झपट्टा मारेगा। तो ये किसी न किसी एक तरीके से जो नया कोई पर्टिकुलर एक ऐसा इंसान आ रहा है तो उसके लिए काफ़ी दिक्कत भरी बात रहती है किसी ऐसे मोहल्ले में जाना और वहाँ पर कुत्तों का कहर देखने को मिलता है कई बार। तो एनिमल बर्थ कंट्रोल रूल है हमारे देश के अंदर में 2023 के, जो कि नए नए हैं, उसमें क्या किया जाता है, पकड़ा जाएगा, वैक्सीनेट किया जाएगा एक तरीके से। कई बार ना आप लोग इससे वधियाकरण बोलते हैं ना, वो सारी चीज़ें, और फिर इसको रिलीज कर दिया जाएगा। तो ये इस तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसका बेसिक पर्पज क्या है कि बिना क्रुएल्टी के या तो कुत्तों को मार दो भाई साहब उठाकर, गोली मार दो। कई सारे ऐसे आप लोगों ने देखा होगा कुत्तों को गोली मारकर फेंक देते हैं, ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट रिसेंटली अभी देखने को मिले। पिटबुल एक ऐसा कुत्ता है जो कि नॉर्मली कई सारे लोगों के द्वारा शौकिया पाला जाता है और उसको अगर हैंडल ना किया जाए तो फिर वो नुकसान भी पहुंचाता है, तो इसलिए उसको लिए ट्रेनिंग स्टार्ट कर की जाए तो उसको आराम से हैंडल किया जा सकता है। पर लोग क्या करते हैं, उसकी ट्रेनिंग न कर कर कई सारे ऐसे इंसिडेंट देखने को मिले कि पिटबुल ने काट लिया तो किसी लोगों ने उसको गोली मार मार कर फेंक दिया, सड़क के किनारे पड़े हुए मिले कई सारे पिटबुल। तो ये कंडीशन देखने को मिले, तो क्यों ना उसका सोल्यूशन निकाला जाए, या तो पालो मत और पाल रहे हो तो उसको ट्रेनिंग दो, उसके लिए टाइम निकालो, वो वाली बात है। हमारे देश के अंदर में 1.5 करोड़ से ज़्यादा है, सोचो कितने, मतलब 1.5 करोड़ से ज़्यादा कुत्तों की संख्या देखने को मिलेगी जो सड़कों पर घूमते हैं, ठीक है। और लास्ट 5 ईयर में मोर देन 300 से भी ज़्यादा जो लोग हैं या बच्चे हैं एक तरीके से अलग अलग फैमिली के, उनके ऊपर अटैक किए गए और इसकी वजह से बहुत सारों की डेथ भी हुई, ठीक है। लगभग 20,000 से भी ज़्यादा जो लोग हैं यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं ये डेथ होती है यहाँ पर रेबीज की वजह से, आप लोग समझ सकते हैं तो कितनी बुरी कंडीशन है। तो ये इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि क्या-क्या सिचुएशन देखने को मिलती है। अमीर परिवार का जो लोग हैं उनको रेयरली ये चीज़ देखने को मिलती है, जो गरीब परिवार का तबका सेक्शन है, बच्चे हैं, उनको ये प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है। तो इसी के चलते यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि इसको अगर इंप्लीमेंट यहाँ पर किया जाता है, रेबीज जैसी बीमारी, ये सारी चीज़ें, और कुत्तों को अगर इंजेक्शन वगैरह दिए जाएं ताकि उनसे जो बीमारी फैलने वाली है उनको भी रोका जा सके, क्योंकि ये फिर बन जाता है जूनोटिक बीमारी। जूनोटिक बीमारी क्या बीमारी होती है? वो बीमारी होती है जो जानवरों से इंसानों में फैलती है। तो यानी कि अगर जानवरों से इंसानों में कोई बीमारी फैल रही है उसको जूनोटिक बीमारी बोलते हैं। और वन हेल्थ वन वर्ल्ड के तहत हम जो सिस्टम इंप्लीमेंट करते हैं कि इस दुनिया में जानवर भी रहेंगे, हम भी रहेंगे और इन्वायरमेंट भी रहेगा, तो जरूरी है एक बैलेंस बनाकर चलना, ठीक है। तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव बोल सकते हैं आप लोग स्टेट गवर्नमेंट का। तो ये हल्की सी एक बेसिकली न्यूज़ थी, इसको याद रखिएगा। ये जो न्यूज़ है ये साइंस से आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो बात की जा रही है वो ड्रोन से रिलेटेड बात की जा रही है, ड्रोन से ट्रेनिंग और स्किल के बारे में। और यहाँ पर आप लोग खुद सोचो, अगर आज की डेट में आप लोगों को गाड़ी चलानी सीखनी है तो प्रॉपर उसके लिए ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक है। अगर किसी को डीएल लेना है तो उसके लिए ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाती है डीएल लेने के लिए। तो ऐसे ही अगर कल को ड्रोन उड़ाने हैं तो उसके लिए ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। और इसके लिए 63 जो यहाँ पर रूट्स हैं उनको अलाउ किया गया है, किसके द्वारा? Directorate general of civil aviation के द्वारा। यानी कि वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट जो कि जो मिनिस्ट्री ऑफ किसके अंदर में आते हैं, जो एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ये एक वैसे नहीं कि हाँ ठीक है उड़ान, ये छोटे छोटे ड्रोन ही तो उड़ान है <laughs> तो ऐसे नहीं हुआ करता, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंदर में आप लोगों को यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो इसलिए डीजीसीए जो है वो यहाँ पर काम करता हुआ नजर आता है और उसने यहाँ पर ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर बात की जा रही है ट्रेनिंग स्कूल फॉर ड्रोन, इसके द्वारा सर्टिफाइड किए गए हैं अलग अलग एरिया पर जो रूट्स हैं। तो अभी इसमें अप्रूव कर दिए गए हैं लगभग 5500 जो रिमोट पायलट सर्टिफिकेशन आप लोगों को देखने को मिलेंगे अलग अलग रूट्स पर। और 25 जो सर्टिफिकेशन है वो अभी ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग इंडिया के लिए दिए जा चुके हैं। आने वाले टाइम में ये माना जा रहा है कि ड्रोन जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा, कहीं घर पर किसी सामान को डिलीवर करने के लिए, खून जो है वो लोगों तक टाइम पर पहुंचाने के लिए, कई बार ऑर्गन रहते हैं उनको टाइम पर पहुंचाने के लिए, कई बार कुछ भी डिलीवरी जा रही है यहाँ पर एक तरीके से अलग अलग कंपनी से अमेजन वगैरह उसका इस्तेमाल कर रहे थे। सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। पेड़ बेसिकली एग्रीकल्चर में स्प्रे करने के लिए या फिर पेड़ लगाने के लिए भी इसका एक तरीके से इस्तेमाल किया गया। जब मैंने आप लोगों से एग्रीकल्चर में ड्रोन के इस्तेमाल कैसे होते हैं उसमें ये सारी बातें बढ़ाई थी। तो ड्रोन बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है हर एक सेक्टर के अंदर में, ठीक है। तो इसी के चलते यहाँ पर हमारे देश के अंदर में एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि ये किसके तहत प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था 2020 के, उसके तहत प्रोवाइड कराया जा रहा है कि कैसे हम लोग रेगुलेट कर सकते हैं ट्रांसपोर्ट सर्विस जो एयर के अंदर में है खासकर। और इसको जो जो हमारे देश के अंदर में डीजीसी है ये इन्फोर्स करता है और हेडक्वार्टर जो है आप लोगों को यहाँ पर न्यू दिल्ली के अंदर में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। कई बार क्वेश्चन बन जाया करते हैं। इकोनॉमी से रिलेटेड न्यूज आ रही है और गवर्नमेंट का ई मार्केट प्लेस जो उसके अंदर में रजिस्टर किया गया हाईएस्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। सरकार भी एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराती है जहां पर अपना प्रोडक्ट वगैरह बेचा जा सके, तो यहाँ पर गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस बोलते हैं। तो government e market place GM में यहाँ पर ये बात की जा रही है ग्रोस मर्चेंडाइज वैल्यू ये मोर देन 2 लाख करोड़ जो देखने को मिली जो फिस्कल ईयर जो 2022-23 का, उसमें यहाँ पर जब चेक किया गया, यानी कि ओवरऑल जो टोटल प्रोडक्ट यहाँ पर इसके थ्रू यहाँ पर निकाले गए उसके बारे में बात की जा रही है एक पर्टिकुलर पीरियड के अंदर में।
तो ई कॉमर्स जो इंडस्ट्री है, यानी कि आने वाले टाइम में उसका फ्यूचर है। पहले हम लोग सामान खरीदते थे, दुकान पर जाकर उसको टच कर कर देखते थे, फील आती थी हाँ यार ये अच्छा है, पर लेकिन फिलहाल के टाइम पर जनरेशन चेंज हो चुकी है, उनका प्रेफरेंस कुछ और हो चुका है। घर पर आया, चेक किया, अच्छा नहीं है रिटर्न कर दिया, कपड़े भी ट्राई किए, अच्छे नहीं है रिटर्न कर दिए। कई सारे जोड़ी मंगा लेते हैं, कई सारे तो लोग उसमें से जो अच्छा लगा वो ठीक है, नहीं तो रिटर्न कर दिया। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो आज की डेट में घर पर ही सारी चीज़ें इंसान को बैठे बैठे मिल जाती है। तो ये एक नया आयाम बिजनेस का खोल दिया है। खासकर अगर कोई ढंग का प्रोडक्ट बनाता है, वो किसी को बेचना चाहता है, तो घर से ही अपना जो है उसकी डिलीवरी स्टार्ट कर सकता है। <coughs> अगर इंसान के अंदर में थोड़ा सा भी आज की डेट में टेक्नोलॉजी को लेकर इंटरेस्ट है तो वो कहीं पर भी किसी भी तरीके से बैठा हुआ पैसा कमा सकता है, वो भूखा नहीं मरेगा। इस लेवल पर ये सारी चीज़ें अभी आप लोगों को देखने को मिल रही हैं। तो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस जो है ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो एक तरीके से पब्लिक प्रोक्योरमेंट का काम करते हैं इंडिया में, और ये इनिशिएट किया गया था 2016 में ministry of commerce and industry के द्वारा। तो उसके चलते यहाँ पर ये आप लोग याद रखते हैं। तो इसने काफ़ी अच्छा अचीवमेंट यहाँ पर किया है। कई सारे फीचर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। एंड टू एंड सिस्टम, अगर आप लोगों को बेचना है और बायर के बीच में एक पेमेंट सिस्टम अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन को ऑथेंटिकेट करने का, पैन कार्ड, इन सब चीज़ों के थ्रू, ऐसे नहीं कोई भी आकर कुछ भी करके चला जाएगा। हाईली सिक्योर है, मल्टीपल प्रोक्योरमेंट ऑप्शन है यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कंप्लीट ऑडिट ट्रायल भी देखने को मिलेगी। मल्टीपल पेमेंट सिस्टम, ऐसे नहीं कि एक ही है, क्विक पेमेंट सिस्टम भी है यहाँ पर। इसी के साथ में मार्केट जो पेज भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, जहाँ पर सर्च कर सकते हैं चीज़ों को। यानी कि खरीदने और बेचने वालों के लिए काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर सिचुएशन को आराम से हैंडल भी करना सिखाया जा रहा है ताकि चीज़ों को अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा सके। तो ये है यहाँ पर, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। ग्रोस मर्चेंडाइज वैल्यू क्या है यहाँ पर, अगर फॉर्मूला देखो तो sale price of the product into number of product जितने सेल किए गए, तो इनके एक तो हो गया, अच्छा भाई साहब ये प्रोडक्ट जो है ये इतना पर्टिकुलर है, ठीक है, तो सेल जो प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट्स है उसका, और इसी के साथ में कितने प्रोडक्ट सेल किए गए, तो यानी कि कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो है वो पांच रुपए का है, ठीक है, और वो जो प्रोडक्ट है वो दस सेल किए गए, तो ग्रोस क्या हो गया, ग्रोस यहाँ पर पचास हो गया। तो ग्रोस मर्चेंडाइज वैल्यू का फॉर्मूला भी आप लोग यहाँ पर ये हल्का सा याद रखिएगा। इकोनॉमी के अंदर में अक्सर क्वेश्चन ऐसे पूछ ले जाया करते हैं, तो अगर कंफ्यूजन नहीं होगा तो अच्छे से आप लोग आंसर दे पाओगे, ठीक है। तो ये थी बेसिक इंफॉर्मेशन। दोस्तों ये जो न्यूज़ है यहाँ पर निकल कर आ रही है डिफेंस से, यानी कि डिफेंस के फील्ड की न्यूज़ है यहाँ पर। ये बात की जा रही है बीडीएल के द्वारा हैंडओवर कर दिया गया first RF seeker of Akash to the DRDO. तो क्या है ये पूरा, इसके बारे में बात करेंगे। ऐसी कोई न्यूज़ होती है तो उसको आप लोग साइंस एंड टेक के साथ भी कनेक्ट कर कर देख सकते हैं, तो दोनों जगह आप लोग बोल सकते हैं। पहले तो बीडीएल, बीडीएल क्या है, इसको बोलते हैं भारत डायनामिक लिमिटेड। तो एक कंपनी है हमारे देश के अंदर में जिसने फर्स्ट रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर जो है ऑफ आकाश, ये नेक्स्ट जनरेशन वेपन सिस्टम है यहाँ पर, जो बेसिकली यहाँ पर अभी न्यूली कमीशन किया गया है। और यहाँ पर ये किसको हैंड ओवर किया गया है, डीआरडीओ, यानी कि defence research and development organisation, जो कि हमारे देश में एक ऐसी पर्टिकुलर जो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डिफेंस के लिए काम करती है।
तो जो यहाँ पर सीकर है, ये क्रिटिकल एंड टेक्नोलॉजी जो एक तरीके से इंटेंसिव सब सिस्टम है, जो सरफेस टू एयर मिसाइल और एयर टू एयर मिसाइल में टारगेट ट्रैकिंग के लिए यहाँ पर एक तरीके से यूज किया जाएगा। रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर जो है यहाँ पर ये डिजाइन किया गया डीआरडीओ के द्वारा। रिसर्च सेंटर जो है यहाँ पर इसका बीडीएल, तो यहाँ से सारी चीजें निकल कर आ रही है जो कि हैदराबाद में आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए कोई भी अगर सोसाइटी के वेलफेयर के लिए कोई काम किया जाता है तो वो होता है ISRO, Indian space research organisation, ठीक है। पर लेकिन अगर डिफेंस के लिए कोई भी काम किया जा रहा है तो याद रखना ये काम किया जाएगा डीआरडीओ के द्वारा, defence research and development organisation, जो कि डीआरडीओ आप लोग याद रखना। तो दोनों को मिक्स मत करना, कई बार मिक्स कर देते हैं आप लोग। यहाँ पर अगर बात करें भारत डायनेमिक लिमिटेड के बारे में, जिसको आप लोग बीडीएल बोलते हैं, ये इंडिया के अंदर में काफी इंपॉर्टेंट जो एम्यूनिशन एंड मिसाइल सिस्टम पे काम करने वाला एक बोल सकते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि 1970 में फाउंड किया गया था। आज के डेट में हैदराबाद के अंदर में देखने को मिलेगा और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। और बाकी डीआरडीओ के बारे में तो आप लोग जानते हैं, defence research and development organisation 1958 में बनाया गया एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काफी शानदार तरीके से काम करता है हमारे देश के अंदर में। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर देखने को मिलेगा और इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को न्यू दिल्ली में नजर आता है। तो बेसिक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं खासकर जैसे डिफेंस के फील्ड में तो याद रख सकते हैं, ठीक है। वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ है यहाँ पर, और आप लोग पर्सन इन न्यूज़ भी यहाँ पर बोल सकते हैं। इंडियन अमेरिकन, देखिए अगर कोई ऐसी पर्सनैलिटी है खासकर अगर न्यूज़ में रहे तो उसके बारे में आप लोग हमेशा याद रख सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो सोहिनी सिन्हा जो है वो हेड करेंगी एफबीआई का जो फील्ड ऑफिस है सोल्ट, सोल्ट लेक सिटी के अंदर में। तो ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के पॉइंट ऑफ से पूछा जा सकता है कि हमारे मूल की कोई पर्सनैलिटी यहाँ पर जो फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, जैसे हमारे देश के अंदर में सीबीआई होता है, ऐसे ही यूएसए के अंदर में आप लोगों को एफबीआई देखने को मिलेगा। तो उसमें एक पर्टिकुलर ऑफिस को यहाँ पर हेड कर रही है हमारे मूल की एक महिला। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ये एक तरीके से एफबीआई के द्वारा इशू किया गया। यहाँ पर जो डायरेक्टर है इसके, जिनका नाम है क्रिस्टोफर वेर, इनके द्वारा यहाँ पर ये बातें भी ली गई, इनके द्वारा अपॉइंट किया गया। ये एक ऐसी एजेंसी है जो कि 1908 में बनाई गई थी, आज के नहीं कितनी पुरानी है यहाँ पर ये। तो department of justice United State के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ग्रेट सोल्ट लेक जो है ये लार्जेस्ट सोल्ट वाटर लेक है वेस्टर्न जो हेमिस्फीयर है उसके अंदर में। तो एट्थ लार्जेस्ट टर्मिनल लेक है इन द वर्ल्ड में। और यहाँ पर जो लेक है इसको यहाँ पर अमेरिकन डेड लेक के नाम से भी जानते हैं। तो इसकी लोकेशन भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये है ग्रेट सोल्ट लेक। आप लोगों से अगर पूछा भी जाए यहाँ पर। और फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के बारे में मैंने बताया कि 1908 में बनाई गई यूएसए की एक खुफिया एजेंसी के तौर पर आप लोग इसको बोल सकते हैं। और आप लोगों से क्वेश्चन ही पूछे तो याद रखिएगा ये यूएसए के अंदर में जो वॉशिंगटन डीसी उनका जो कैपिटल है वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये लेक जो है आप लोग 1985 में और प्रेजेंट टाइम पर देखते हैं, यहाँ पर भी चीजें जो हैं वो कहीं ना कहीं खत्म होती ही नजर आ रही है, ठीक है। बाकी यूएसए के अंदर में कई सारी और भी लेक हैं, यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ये आप लोगों को यहाँ पर कई सारी लेक देखने को मिलेगी, lake Superior, lake Michigan, lake Huron. तो ये तो आप लोगों को पता ही है इसके बारे में तो।
पर लेकिन यहाँ पर जो बात की जा रही है वो दूसरी लेक के बारे में बात की जा रही है, ना कि इनके बारे में। तो हल्का सा आइडिया रख सकते हैं अगर क्वेश्चन कल को पूछें तो ग्रेट सोल्ट लेक आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये ग्रेट बियर लेक आप लोगों के सामने है, तो ग्रेट लगा दिया, सारी महान लेक इनके यहीं पर ये है <laughs> और कहीं नहीं है भाई साहब, इन्हीं की ग्रेट है और तो सबकी वैसी है, पुद्दू है। <laughs> कैसे कैसी बातें करते हो यार पंडित जी। चलिए अब कुछ आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, कौन बनेगा छोटू करोड़पति, अच्छे से इनको अटेम्प्ट करिएगा, देखता हूँ कौन कौन सही से आंसर यहाँ पर देता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछ लिए जाते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर खोंगसांग रेलवे स्टेशन के बारे में यहाँ पर, तो ये बोला जा रहा है कि अभी न्यूज में था, तो कौन से स्टेट में देखने को मिलता है, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम या फिर अरुणाचल प्रदेश। सही आंसर क्या है? नेक्स्ट बात की जा रही है कि कौन सा social media कंपनी उसने रिसेंटली अभी चेंज किया अपना logo to the alphabet X, यानी कि जो एक्स है उसने अपना लोगो एक्स रख दिया है। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, मेटा या फिर ट्विटर, इसका तो आंसर आप लोग दे ही दोगे। <laughs> आगे यहाँ पर बात करें कि वो बहुत ज्यादा न्यूज में था यहाँ पर ये, ठीक है। मोहम्मद यूनिस जो है, मोहम्मद यूनिस के द्वारा जो कि एक नोबेल लॉरेट थे यहाँ पर, तो कौन सी कंट्री से यहाँ पर ये यूएई, तुर्की, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, तो इनके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, ये आप लोगों से कई बार कई सारे क्वेश्चन पूछ ले आते हैं। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है किसके बारे में, ये बात की जा रही है एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी के बारे में, डॉक्टर थानी अल जैदी। तो यहाँ पर कौन से देश से हैं यहाँ पर जो कि चेयर कर रहे हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की थर्टीन मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, तो यूएई, तुर्की, बांग्लादेश या फिर इंडोनेशिया। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। बाकी एक रीजनिंग का क्वेश्चन है प्यारा सा आप लोगों के सामने, इसको अटेम्प्ट करो और फिर आंसर आप लोगों को यहाँ पर बताया जाएगा। तब तक आप लोगों के सामने है यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रामसर साइट जो कि डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। रामसर साइट का नाम क्या है? रामसर साइट का नाम है यहाँ पर बेसिकली भिंडीवास, ठीक है। तो भिंडीवास आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है? ये हरियाणा के अंदर में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। लोकेशन हरियाणा के अंदर में है। और सबसे बड़ी बात क्या यहाँ पर, ये man made fresh water wetland है, यानी कि एक तो होता है नेचुरल बनाया गया, एक होता है इंसानों के द्वारा बनाया गया। तो साहिबी रिवर पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अरावली रेंज जो कि आप लोग जानते हैं, यहाँ पर कई बार अरावली रेंज के बारे में बताया जा रहा है कि बहुत सारी रेंज जो है वो डाउन होती जा रही है, बहुत सारे जो वहाँ से जो है खनन माफिया जो है वहाँ से चोरी करते हुए नजर आते हैं। ऐसे आप लोगों को दिल्ली के अंदर में भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो खासकर अगर आसपास में जो कंस्ट्रक्शन चलते हैं वहां पर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। इसको 2009 में बर्ड सेंचुरी और 2021 में ताज़ा ताज़ा इसको रामसर साइट बनाया गया। कई सारे जीव जंतु भी यहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये याद रख सकते हैं। मैच करने के लिए ऐसे क्वेश्चन अक्सर आप लोगों से पूछ ले जाते हैं, माइंड में कंफ्यूजन नहीं रहेगा तो डायरेक्ट आंसर आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मणिपुर के अंदर में बेसिकली यहाँ पर देखने को मिला नॉर्थ फ्रंटियर जो रेलवे स्टेशन था, एसोसिएटेड है विद स्टेट ट्रांसपोर्ट के द्वारा। तो फर्स्ट गुड्स ट्रेन जो है वो फूड एंड ग्रेन जो इसेंशियल कमोडिटी है यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई, क्योंकि अभी आप लोगों को देखने को मिला क्या क्या कंडीशन रहती है, तो इसके चलते यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश की जा रही है। ट्विटर ने अपना लोगो चिड़िया से चेंज कर कर यहाँ पर एक्स कर दिया। इलोन मस्क साहब के द्वारा यहाँ पर लास्ट ईयर ये 44 बिलियन डॉलर में ये कंपनी खरीदी गई थी, और अभी इसके साथ में खेल रहे हैं, कभी कुछ चेंज करता है इंसान, कभी कुछ चेंज करता है।
तो ये है सबसे प्यारा social media हैंडल क्या है आप लोग, अगर आप लोगों से पूछें। मोहम्मद यूनिस साहब के बारे में अगर बात करें तो इनका नाम याद रखते हैं, बांग्लादेश के अपीलेट डिवीजन और सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर के द्वारा नोबेल लॉरेट मोहम्मद यूनिस को पे करने के लिए दोबारा बोला गया बारह करोड़ जो है बेसिकली टका। टैक्स यूनिस जो है डोनेट किया मनी अपने देखो ओन ट्रस्ट के लिए। देखो कई बार क्या होता है, मुद्दा क्या चलता है यहाँ पर, इंसान जो है टैक्स को चोरी करने की कोशिश करता है, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये भाई साहब न्यूज़ में आ गए, ठीक है। तो इनकम टैक्स अथॉरिटी जो है यहाँ पर वो कह रही है कि अपने खुद के ट्रस्ट में पैसे दे रहे हो नहीं, इंसान कई बार पैसे को चोरी करने की कोशिश करता है। तो इनकम टैक्स ने पकड़ लिया भाई साहब गला, आओ भैया, <laughs> ठीक है, तो उसकी वजह से न्यूज़ में है ये। चलिए कोई नहीं, यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, यहाँ पर डॉक्टर ये बेसिकली जिनका नाम था थानी अल जियोदी, ठीक है। तो यहाँ पर किस देश से हैं ये बोला जा रहा है, ये यूएई से देखने को मिलेंगे। तो यूएई के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ये अभी यहाँ पर जो थर्टींथ मीटिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी किसकी, अबू धाबी की फरवरी 2024 के अंदर में, उसको ये हेड करने वाले हैं। तो ये अबू धाबी के अंदर में किसकी, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, इसको लेकर कोई कंफ्यूजन माइंड में नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी सी सेट है, इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के सामने ए है, तो अच्छे से अटेम्प्ट किया कीजिए और कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए मन में, ठीक है, बेसिक चीजें हैं। कल किस किसी ने सेंटेंस फॉर्म किए थे दिल पर हाथ रख के बताना, और जो फॉर्म नहीं करता है वो क्यों नहीं करता है ये भी मुझे समझाना, ठीक है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है यार, इनको आप लोग जरूर ट्राई किया करो, आप लोग की इंग्लिश भी इंप्रूव होगी और आप लोगों को काफ़ी मजा आएगा जब भी आप लोग इनका इस्तेमाल करोगे, क्योंकि जब इंसान कुछ नया सीखता है तो कॉन्फिडेंस आता है। पहला शब्द है यहाँ पर रेक्लेमेशन। ये होता है एक प्रोसीजर जिसमें आप लोग किसी चीज़ को एक तरीके से ना पुनः प्राप्त करते हो, किसी चीज़ को नहीं रिकवर करना, रिकैप्चर करना, और नहीं कहते फिर से हम लोगों ने इसको एक तरीके से ले लिया है, ठीक है। इसका अपोजिट क्या होता है, किसी चीज़ का खो जाना। तो यहाँ पर ये शब्द है काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर प्यूरिटेनिकल। तो यहाँ पर ये क्या होता है, सख्त किसी चीज़ को लेकर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि, या फिर स्टिक बोल सकते हैं किसी पर्टिकुलर चीज़ को लेकर, जैसे अपने किसी पर्टिकुलर धर्म को लेकर, किसी पर्टिकुलर बिहेवियर को लेकर, ठीक है। यानी कहते हैं कि ये बिल्कुल गलत काम नहीं करता है बंदा, बिल्कुल एक सही बंदा है, ठीक है। नेक्स्ट है वॉन, ये होता है यहाँ पर अपने, ये बेसिकली अपनी बड़ाई करना, नहीं सेखी मारना, डींगे मारना। तो कई बार ये शब्द यूज किया जाता है, ये वॉन पर्सन है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से बोल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर कॉन्डन, ये बेसिकली होता है माफ करना, कि जानबूझकर एक तरीके से ना कई बार क्या होता है चीजें, कई सारे इंसान जो है एक तरीके से कि हाँ ठीक है छोड़ दो यार, ऐसा बिहेवियर होता है ना कि कोई नहीं टेंशन नहीं मतलब भले इसने गलत कर दिया पर छोड़ दो इसको, तो वाली बात होती है, ठीक है। तो ये आप लोग बोल सकते हैं, तो ये शब्द यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है कर्सरी, ये होता है जल्दबाजी, किसी चीज में जल्दबाजी करना। तो ये भी रहता है कि लापरवाही बरतना आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो। तो कोई भी अगर जल्दबाजी कर रहा हो, लापरवाही बरत रहा हो, तो उसके लिए आप लोग इस शब्द को बड़ी आसानी से यूज कर सकते हो, ठीक है। बाकी इस लेक्चर की पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी यहाँ पर, और जो वीडियो स्टार्टिंग में दिखाई थी वो भी यहाँ पर शेयर करूंगा, आप लोग देखना और शेयर भी करना उसको, ताकि लोग जो है इस तरीके की चीज़ों से बच जाएं।
और अगर आप लोग यहाँ पर आंसर राइटिंग के साथ में कनेक्ट होना चाहते हैं तो यहाँ पर एक दूसरे का आंसर रिव्यू करने का एफर्ट जरूर डालो। अगर कोई रिव्यू नहीं कर रहा है तो आप लोग अपने आंसर को रिव्यू कर सकते हैं यहाँ पर देखकर, जो कि एक डेमो आंसर पोस्ट किया जाता है। बाकी जो भी यहाँ पर classes चलती हैं यहाँ पर खासकर एप्लीकेशन के ऊपर, उसके जो लेक्चर्स की pdf है, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों को ये मिले तो आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी के साथ में अगर टेस्ट देना चाहते हैं, जो classes चलती हैं एप्लीकेशन के ऊपर, आप लोग कोर्स का पार्ट नहीं है, फिर भी आप लोगों को लगता है यार टेस्ट देकर देखें, तो वीकली टेस्ट होता है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें इसलिए स्टार्ट की गई हैं अलग से। कोई कई सारे बच्चे इसके लिए बोले थे कि सर कुछ ऐसा मिल सकता है क्या कि कोर्स नहीं है पर फिर भी हम लोग एक नहीं थोड़ा सा अपनी तैयारी को सही डायरेक्शन में लेकर चल सकें। तो एप्लीकेशन पर जाना, सारी चीज़ें आप लोगों को अवेलेबल देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, जिससे कि आप लोग चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे। तो कैसा लगा आज का ये डिस्कशन जरूर बताना। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी हो तो उसको यहीं पर ही छोड़कर जाना। नेक्स्ट लेक्चर मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
हेलो एस एल वी यूज़र्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से पेड कोर्स में जाकर और अपने कोर्स के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले जब हम अपना एप्लीकेशन का होम स्क्रीन खोलते हैं तो हमें ये पेड कोर्स का सेक्शन सबसे पहले दिखाई देता है। हमें इसको टैप करके ओपन करना है और ओपन करने के बाद हमें सबसे पहले माय कोर्स दिखाता है, जिसमें हमारा जो भी कोर्स परचेज्ड है वो होता है। फिर होम आता है एंड देन ऑल कोर्स। हमें हमेशा ऑल कोर्स पर जाना है जब हमें कोई कोर्स परचेज करना है, ठीक है। और उसके बाद परचेज करने के बाद हमें वो कोर्स अपने माई कोर्स में दिख जाता है। अब हम बात करते हैं क्लास नोट्स की। जो अभी कोर्स लॉन्च हुआ है क्लास नोट्स, उसको हम कैसे एक्सेस करेंगे? तो हम उस कोर्स को व्यू कोर्स करेंगे। व्यू कोर्स करने के बाद हमें सब्जेक्ट पर या लाइव पर नहीं जाना है, हमें डायरेक्ट टेलीग्राम पर जाना है। जैसे हम टेलीग्राम पर टैप करेंगे वहाँ से आप व्यू कर सकते हैं एंड व्यू करते ही आपका टेलीग्राम पेज खुल के ज्वाइन चैनल आ जाएगा। आपको यहाँ से चैनल को ज्वाइन कर लेना है। Okay, thank you.